हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो हमारा चैप्टर चल रहा है Polymers. लास्ट क्लास में हम लोगों ने काफ़ी सारा थ्योरी वाला पोर्शन कवर कर लिया था, बचा हुआ पोर्शन आज की क्लास में कवर करेंगे। और जो भी अब नया पैटर्न है टर्म वन टर्म टू, जिस हिसाब से हम हमारा CBSE का एग्जाम होने वाला है उसके एग्जाम के अकॉर्डिंग हम लोग क्वेश्चंस को ट्राई करेंगे। ठीक है, तो यहाँ तक तो मैंने आपको पढ़ा दिया था, देख लो आप। मेरे हिसाब से लास्ट हमने पॉलीएस्टर ख़त्म किया था, पॉलीएस्टर में ग्लिप्टल पढ़ लिया था ना। इसके बाद हम लोग कंडेंसेशन Polymer चल रहा था, तो कंडेंसेशन Polymer में आगे बढ़ते हैं, पॉलीअमाइड्स की बात करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है हमारे पास पॉलीअमाइड्स। पॉलीएस्टर में हम लोगों ने देखा था कि एस्टर लिंकेज बन रहा था और बहुत सारे एस्टर लिंकेज कंटिन्यूएशन में आते हैं तो उसको पॉलीएस्टर बोल देते हैं। टेरिलीन और ग्लिप्टल ये दो ही एग्जाम्पल आपके लिए इंपॉर्टेंट है पॉलीएस्टर के अंदर। फिर एक आध एग्जाम्पल और आएगा तो वो मैं आपको आगे बता देता हूँ अभी थोड़ी देर में। पॉलीअमाइड्स की बात करते हैं। पॉलीअमाइड्स में सबसे इंपॉर्टेंट है आपका सबसे पहले नाइलॉन सिक्स सिक्स। नाइलॉन सिक्स सिक्स, इसमें देखो इंपॉर्टेंट बात क्या है, नाइलॉन सिक्स सिक्स के अंदर ये जो छः और छः दो बार लिखा है, इसका मतलब है जब भी नंबर दो बार लिखे इसका मतलब दो यहाँ पर आपके क्या होने वाले हैं, मोनोमर होने वाले हैं, और दोनों मोनोमर अलग अलग होने वाले हैं। और उन दोनों मोनोमर के अंदर जो कार्बन की संख्या है, नंबर ऑफ कार्बन्स है, वो ये सिक्स रिप्रेजेंट कर रहा है। यानी कि एक मोनोमर में भी छह कार्बन है, दूसरे मोनोमर में भी छह कार्बन है। अब ये नाइलॉन सिक्स सिक्स जो Polymer है ये किस मोनोमर से बना हुआ है, यहां से क्वेश्चन आता है। और वो मोनोमर होंगे आपके एक तो एडिपिक एसिड, एडिपिक एसिड, और दूसरा आपका होगा हेक्सामिथिलीन, हेक्सामिथिलीन डाइअमीन। ठीक है, ये दो इंपॉर्टेंट मोनोमर है जिससे आपका नाइलॉन सिक्स सिक्स प्रिपेयर होता है। बात समझ में आई? दोनों के स्ट्रक्चर आपको याद होने चाहिए। एडिपिक एसिड को याद करने का तरीका ओम्स गैप्स, ओम्स गैप्स के अंदर आपको बताया था, वापस से लिख के बता देता हूं। एडिपिक एसिड की शक्ल कैसी होगी, यहाँ पर सी ओ एच, यहाँ चार कार्बन बीच में इस तरह से लिख देता हूँ, कंटिन्यूएशन में C H two, C H two, C H two चार बार लिखा हुआ है। उसके बाद यहाँ पर फिर से सी ओ एच। ये तो आपका एडिपिक एसिड हो गया जिसमें वन और सिक्स पोजिशन पे आपका C O H, C O H group लगा हुआ है। टोटल छह कार्बन है, आप गिन सकते हो। हेक्सामिथिलीन डाइअमीन में क्या होगा, हेक्सामिथिलीन डाइअमीन में एन एच टू ग्रुप जो होंगे वो एकदम कॉर्नर्स पे आ रहे होंगे इस तरह से, है ना, दो N H two group corners पे आ रहे होंगे, बीच में छह कार्बन है। अब यहाँ पर होगा क्या, एस एन ए ई मैकेनिज्म लगेगा, जैसे कि हम लोग पॉलिएस्टर में लगा रहे थे, हीट करने पर एस एन ए ई मैकेनिज्म लगेगा और वाटर का मॉलिक्यूल यहां से एलिमिनेट हो जाएगा। एन नंबर ऑफ यूनिट्स हम इसकी लेंगे, एन नंबर ऑफ यूनिट्स हम इसकी लेंगे, यहां से ओ एच जाएगा, हमेशा कार्बोक्सिलिक का ओ एच जाता है, और एन एच टू का क्या जाता है, एच जाता है। तो यहां से तो ओ एच निकाल देते हैं और एन एच टू का एच निकाल देते हैं, वाटर का मॉलिक्यूल हम लोग एलिमिनेट करेंगे। तो यहां से जो स्पीशी बन के आएगी वो कैसी आएगी, यहां से तो आपका ओ एच जाएगा, C H two whole four, यहाँ पर सी ओ, यहाँ पर एन एच, फिर यहाँ पर छः कार्बन सी एच टू वाले, और यहाँ पर फिर से एन एच, और इसको यहाँ से फ्री कर देता हूँ। ऐसी एन नंबर ऑफ यूनिट्स आपस में जुड़ेगी। ध्यान से आप लोग यहाँ पर देखोगे तो ये आपका अमाइड लिंकेज दिख रहा है। दो यूनिट को कंबाइन करके एक अमाइड लिंकेज आया, एन नंबर ऑफ यूनिट्स को कंबाइन करूंगा तो एन अमाइड लिंकेज आएंगे, इसलिए इसको पॉलीअमाइड बोलते हैं। और इस पॉलीअमाइड का नाम क्या है, नायलॉन सिक्स सिक्स। इसके अंदर भी छह कार्बन, इसके अंदर भी छह कार्बन, दो डिफरेंट मोनोमर्स थे इसलिए दो बार नंबर लिखा हुआ है। टोटल मिला के ये आपका नायलॉन सिक्स सिक्स बन गया। यूज किस लिए होता है, फैब्रिक्स के अंदर यूज होता है, है ना, टायर कोट्स के अंदर यूज होता है, मतलब वो जो रोप्स होती है ना, लंबे लंबे जो रोप्स होती हैं आपकी, उसके अंदर ये नायलॉन सिक्स सिक्स का इस्तेमाल होता है। ये था नायलॉन सिक्स सिक्स। इसी तरह से दूसरा पॉलीअमाइड देखते हैं हम लोग, आप पोस्ट करके इसको नोट कर लीजिए। दूसरा पॉलीअमाइड है हमारे पास नायलॉन सिक्स। अब यहां पर एक ही बार छह लिखा है बस, यहां पर कितनी बार लिखा है, एक बार छह लिखा है, यानी कि सिंगल मोनोमर यूनिट से बना हुआ है। और वो सिंगल मोनोमर यूनिट जो होगी वो क्या होगी, कैप्रोलैक्टम। भाई हमें मोनोमर याद होने चाहिए, ये कैप्रोलैक्टम से मिलकर बना होता है। कैप्रोलैक्टम क्या होता है, सेवन मेंबर की रिंग होती है जिसमें एक हेट्रोएटम नाइट्रोजन भी आता है। ये टोटल मिला के देखो अमाइड लिंकेज है, एक दो तीन चार पांच छह सात, सात एटम की ये रिंग है, सेवन मेंबर की रिंग है जिसमें एक नाइट्रोजन आ रहा है। ये आपका कैप्रोलैक्टम है, दिस इज व्हाट कैप्रोलैक्टम. इस कैप्रोलैक्टम का हम लोग क्या करेंगे, पहले तो हाइड्रोलिसिस करेंगे। हाइड्रोलिसिस मतलब वाटर से बॉन्ड को ब्रेक करेंगे। अब वाटर से जब हम लोग बॉन्ड को ब्रेक करेंगे तो इस तरफ OH रखा जाएगा और इस तरफ H रखा जाएगा। ऐसा करने से जो बनेगा वो क्या बनेगा, यहां पर COH, फिर एक दो तीन चार पांच, पांच कार्बन आ जाएंगे आपके लगातार CH2 वाले, और फिर आपका आ जाएगा NH2। ये बन गया आपका कैप्रोइक एसिड, इसको बोलते हैं कैप्रोइक एसिड। जो हमारी बकरी होती है, बकरी का जो दूध होता है, बकरी का मिल्क होता है, गोट का मिल्क, उसके अंदर कैप्रोइक एसिड मिलता है। इस कैप्रोइक एसिड की एन नंबर ऑफ यूनिट्स को जब हम लोग एस एन ए मैकेनिज्म से, कौन से मैकेनिज्म से, S N A E mechanism से वही हीट कर रहे हैं, वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकाल रहे हैं, कंबाइन करेंगे तो कार्बोक्सिलिक का तो OH जाता है डियर, और NH2 का H जाता है, एन नंबर ऑफ यूनिट्स यहां पर जुड़ जाएंगे और ये बन जाएगा आपका नायलॉन सिक्स साहब, ये आपका नायलॉन सिक्स बन जाएगा। इसके यूजेस क्या है, इसके यूजेस वही रोप्स के अंदर यूज होता है, टायर कोट्स के अंदर यूज होता है, ये टायर कोट्स के अंदर यूज होता है, रोप्स के अंदर यूज होता है, एक्सेट्रा। ठीक है, नायलॉन है, नायलॉन क्या होता है, एक फाइबर टाइप का होता है, मतलब धागे होते हैं बेसिकली नायलॉन के। तो जहां पर भी धागे यूज हो रहे होंगे, फैब्रिक के अंदर धागे यूज होते हैं, ठीक है, ड्रॉप्स के अंदर धागे यूज होते हैं, तो वहां पर हम लोग नायलॉन का इस्तेमाल करेंगे। तो ये नायलॉन सिक्स सिक्स, नायलॉन सिक्स, यहाँ पर भी पॉलीअमाइड की बात थी, आप देख सकते हो यहाँ पर सीओ, फिर अगला एनएच आएगा तो पॉलीअमाइड बन जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास है नायलॉन टू सिक्स।
नायलॉन टू सिक्स। जो जो मैं बता रहा हूं सारे इंपॉर्टेंट है और सब एनसीईआरटी में दिए हुए। वापस से टू और सिक्स लिखा हुआ है, यानी कि दो अलग अलग मोनोमर से बनेगा, जिसके अंदर एक मोनोमर में तो दो कार्बन होंगे और दूसरे में छह कार्बन होंगे। तो आओ उसके मोनोमेरिक यूनिट्स को जान लें। एक मोनोमेरिक यूनिट तो होगी इसकी ग्लाइसिन और दूसरी मोनोमेरिक यूनिट होगी इसकी कैप्रोइक एसिड। एक तो ग्लाइसिन होगी और दूसरी कैप्रोइक एसिड होगी। ग्लाइसिन हम लोगों ने बायोमोलिक्यूल वाले चैप्टर में देखा था, सबसे छोटा अल्फा अमीनो एसिड जो होता था, जो ऑप्टिकली इनएक्टिव होता था, वो ग्लाइसिन होता था। ग्लाइसिन की शक्ल कैसी होगी? C O H, C H two, N H two. और कैप्रोइक एसिड की शक्ल कैसी होगी बताओ? कैप्रोइक एसिड की शक्ल अभी बताई थी, एन एच टू, पांच कार्बन सी एच टू वाले और एक C double O O H carboxylic acid. अपने को क्या, अपने को पानी निकालना है, तो यहां से ओ एच और यहां से एच निकाल देंगे। टोटल मिला के हम लोग यहां से वाटर का मॉलिक्यूल एलिमिनेट करेंगे। Mechanism substitution, nucleophilic addition, then elimination, ऐसे नहीं चलेगा क्योंकि हम लोग हीट कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, वही मैकेनिज्म चलेगा। एन नंबर ऑफ यूनिट्स इसकी जोड़ेंगे, एन नंबर ऑफ यूनिट्स इसकी जोड़ेंगे, बनेगा क्या? यहां से तो ये वैलेंसी फ्री कर देता हूं, फिर एक सी एच टू आ जाएगा, फिर सी ओ, यहां से एन एच आ जाएगा, यहां पर, यहां पर आपके पांच कार्बन और फिर यहां से ओ एच ग्रुप जाएगा, N number of units. Again आप ध्यान से देखोगे तो यहां पर ये अमाइड लिंकेज दिख रहा है, N number of amide linkage होंगे, इसलिए ये भी पॉलीअमाइड नायलॉन टू सिक्स। इसके लिए एक और चीज इंपॉर्टेंट है, आगे चल के अपन लोग अभी देखेंगे, ये बायोडिग्रेडेबल Polymer होता है, ये बायोडिग्रेडेबल होता है। बायोडिग्रेडेबल जो पॉल्यूशन नहीं फैलाता है, मतलब, अ, एनवायरनमेंट के साथ फ्रेंडली होता है। टाइमली ये डिग्रेड हो जाएगा बैक्टीरिया के थ्रू, मतलब हम इसको यूज करके अगर थ्रो भी कर देंगे तो ये एनवायरनमेंट को हार्म नहीं करने वाला है। जबकि पॉलीथीन या पॉलीविनाइल क्लोराइड जो होते हैं वो एनवायरनमेंट को हार्म करते हैं हजारों सालों तक। मतलब पृथ्वी हमारे पूर्वज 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 कितने ही पूर्वज निकल जाएं, दस बारह हजार पूर्वज निकल जाएं, तब भी वो पॉलीथीन वैसी की वैसी मेंटेन रहेगी। तो वो नॉन बायोडिग्रेडेबल होते हैं। ये बायोडिग्रेडेबल Polymer है। पॉलीअमाइड जो बायोडिग्रेडेबल होता है वो कौन सा है? नायलॉन टू सिक्स। अभी और डिटेल में हम लोग इसको देखने वाले हैं। तो तीन तरह के पॉलीअमाइड मैंने आपको बताया, एक तो नायलॉन सिक्स सिक्स, दोनों मोनोमर याद होने चाहिए, नायलॉन टू सिक्स मोनोमर याद होने चाहिए, नायलॉन सिक्स मोनोमर याद होने चाहिए। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग बेकेलाइट की, इंपॉर्टेंट है, है ना। ये तो थे पॉलीअमाइड्स, इससे पहले जो देखे थे वो पॉलीएस्टर्स थे। और भी डिफरेंट टाइप के जो पॉलीमर्स है जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो हमें पढ़ रहे हैं, वो वाले हम लोग अब देखने वाले हैं, जिनको रेजिन्स के नाम से जाना जाता है। रेजिन क्या होते हैं? गोंद टाइप का, गोंद निकलता है पेड़ के अंदर से, आपने देखा हो लावा टाइप की चीज निकलती, पिघला हुआ सा निकलता है, गोंद टाइप का चिपचिपा सा पदार्थ निकलता है, उनको बना रहे हैं हम लोग बेकेलाइट।
वेरी इंपॉर्टेंट, बेकेलाइट जो होता है ये बनता है फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड के कॉम्बिनेशन से। मतलब इसके जो मोनोमर होते हैं वो कौन होते हैं, फिनॉल होता है और फॉर्मल्डिहाइड होता है, है ना, फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड। इस फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड को अगर मैं लीनियर चेन में जोड़ देता हूं, लीनियरली जोड़ देता हूं, और अगर मैं इसको क्रॉस लिंक में जोड़ता हूं, लीनियरली जोड़ता हूं, तो यहां से जो मेरे को Polymer मिलेगा वो मिलेगा नोवेलेक, और अगर इसको क्रॉस लिंक तरीके से जोड़ता हूं तो मुझे मिलेगा बेकेलाइट। मतलब सेम फॉर्मल्डिहाइड और फिनॉल को अगर मैं सीधे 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 जोड़ता चला जाऊंगा तो नोवेलेक मिलेगा, और अगर उसको जाल में जोड़ूंगा यानी कि क्रॉस लिंकिंग दूंगा तो फिर बेकेलाइट बनेगा। दोनों बनाएंगे अपन लोग, ठीक है। कैसे बनता है देखो इधर, ये हमारा फिनॉल है और फिनॉल की रिएक्शन फॉर्मल्डिहाइड के साथ कराते हैं H प्लस हीट के साथ, है ना, phenol formaldehyde H plus heat. अब यहां पर होगा क्या, ये जो ऑक्सीजन का लोन पेयर है ये इस H प्लस के साथ रिएक्शन करेगा और ये रिएक्शन करके हमें यहां से क्या दे देगा, फॉर्मल्डिहाइड और H प्लस यहां से रिएक्शन करके ये दे देगा हमें सी एच टू प्लस और ओ एच। ये बन गया हमारे लिए इलेक्ट्रोफाइल। भाई ये यहाँ पे जुड़ेगा, ये पाई बॉन्ड इसके फेवर में, तो यहाँ पे कैटायन बन जाएगा। अब ये जो इलेक्ट्रोफाइल बना है इस OH के रेस्पेक्ट में या तो ऑर्थो पे जुड़ सकता है पैरा पे, क्योंकि ये जो फिनॉल है इसमें जो OH ग्रुप है वो ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग होता है, ठीक है। तो यहां से जो प्रोडक्ट बनेगा वो क्या बनेगा, आप ध्यान से देखते जाओ। यहां पर OH, यहां पर आपका सी एच टू ओ एच बन जाएगा। और क्या बन सकता है, पैरा वाला भी बन सकता है, OH यहां पर, सी एच टू ओ एच यहां पर, और क्या बन सकता है, और आपका यहां पर दोनों ही जगह पे जुड़ जाए, सी एच टू ओ एच यहां पर भी आ जाए, सी एच टू ओ एच यहां पर भी आ जाए। सारी पॉसिबिलिटीज है, ये सारी पॉसिबिलिटीज। मान लो अपन बाकी सब छोड़ो, ऑर्थो वाला बन गया हमारे पास। अब इस ऑर्थो वाले के ऊपर क्या हो रहा होगा, इस ऑर्थो वाले के ऊपर वापस से H प्लस हीट का कॉम्बिनेशन चल रहा होगा, ठीक है। तो H प्लस, अब ये ऑक्सीजन का लोन पेयर क्या करेगा, इस H प्लस को लेगा, ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, OH, C H two, O H two plus में, और वो O H two plus water के फॉर्म में बाहर निकल जाएगा, तो यहाँ पे कैटायन बन जाएगा। शॉर्टकट बता रहा हूँ एकदम, सी एच टू प्लस में बदल गया। अब ये बन गया हमारा इलेक्ट्रोफाइल। अब ये इलेक्ट्रोफाइल अगले फिनॉल पे अटैक करेगा, फिनॉल पे कहां पे करेगा, या तो ऑर्थो पे या पैरा पे। तो यहां पर कहां जुड़ जाएगा बताओ, OH दूसरे फिनॉल के साथ, दूसरे फिनॉल के साथ कहां जुड़ जाएगा, इस तरह से ऑर्थो पे जुड़ जाएगा भाई, OH सी एच टू और ये सी एच टू कहां पे, इस ऑर्थो पे जुड़ जाएगा इस तरह से। अभी दो फिनॉल जोड़े, ऐसे कितने फिनॉल जोड़ सकता हूं फॉर्मल्डिहाइड के साथ, एन नंबर ऑफ फिनॉल जोड़ सकता हूं। वापस से formaldehyde C H two O H plus बनाएगा, फिर वापस से वो फिनॉल पे अटैक करेगा। तो ऐसे करके जब ये लीनियरली बहुत सारे आपस में जुड़ जाएंगे कुछ इस तरह से, कुछ इस तरह से OH, N number of units जब आपस में जुड़ जाएंगी लीनियरली, तो इसको बोलते हैं बेटा नोवेलेक। इसको क्या बोलते हैं? नोवेलेक बोलते हैं, ठीक है। ये फॉर्मल्डिहाइड और फिनॉल के कॉम्बिनेशन से बन रहा है, लेकिन लीनियर Polymer है इसलिए इसको नोवेलेक बोला। अब इसी नोवेलेक को मैं अगर क्रॉस लिंकिंग में डाल देता हूं, एक नोवेलेक को दूसरे नोवेलेक से आपस में जोड़ देता हूं, तो वो बेकेलाइट फॉर्म करेगा। कैसे करेगा देखो इधर, पॉज करके आप लोगों को नोट करना है, लेकिन पहले समझो भी सही। यहां पर OH, ये तो आपका क्या था, नोवेलेक, इस तरह से नोवेलेक चल रहा पूरा। अब इस नोवेलेक को उल्टा करके लिख दो, इस नोवेलेक को उल्टा करके लिख दो इस तरह से, इस तरह से आप इस नोवेलोक को उल्टा करके लिख दीजिए और फिर इसके पैरा पोजीशन से इनको जोड़ दीजिए इस तरह से, ठीक है। इस तरह से पैरा पोजीशन से आप इसको जोड़ दीजिए, ये बन गया आपका बेकेलाइट। अब क्योंकि बेकेलाइट क्रॉस लिंकिंग Polymer है, यानी कि ये कैसा होगा, हाईली डेंस स्ट्रक्चर होगा, ठीक है। और किस लिए यूज होगा, हार्ड प्लास्टिक के अंदर यूज होगा। तो यूजेस क्या है इसके, ये बाल्टी बनाने में काम आता है, बकेट्स जिससे हम नहाते हैं, है ना, बकेट पानी डाल के नहाते हैं ना, बकेट्स, बकेट्स बनाने में काम आता है। कंघा बनाने के, कॉम्स बनाने के काम में आता है। स्विचेस, जो हमारे लाइट के स्विच होते हैं, टिकटॉक टिकटॉक, है ना, उसको बनाने में काम में आता है। प्लग्स, फाउंटेन पेन, पुराने जमाने में आपने देखा होगा, क्या पता आपके जमाने में भी आते हो, फाउंटेन पेन जिसमें शाही भर के वो पेन चलाते हैं, ठीक है, फाउंटेन पेन बनाने में काम आता है। ये बेकेलाइट का स्ट्रक्चर है, बनता किससे है, monomer is important, phenol plus formaldehyde, ठीक है। इसी तरह से आपको करके आना। ये नोवेलेक बनाने का तरीका था, इसी नोवेलेक से हमने बेकेलाइट का निर्माण किया, बेकेलाइट का फॉर्मेशन किया। मेरे हिसाब से बात समझ में आई होगी, ठीक है। ये एक रेजिन है, जैसे गोंद के रूप में मिलता है वैसा रेजिन है, ठीक है। इससे हम लोग ये सब बना सकते हैं। बात समझ में आती है? पहले आप इसको नोट कर लीजिए, फिर आगे बताता हूँ। लिख लिया होगा आप लोगों ने। नेक्स्ट है हमारे पास इसी तरह के रेजिन और भी होते हैं, यूरिया फॉर्मल्डिहाइड रेजिन। ये आपको इजीली एनसीईआरटी में नहीं दिखेंगे क्योंकि एनसीईआरटी में पीछे टेबल में दिए हुए हैं, है ना। पीछे पीछे आप जाके देखोगे तो टेबल के अंदर एक बनाया हुआ है, जो भी एक्स्ट्रा दिख रहे हैं आपको, है ना। जैसे वहां पे आपको मेलामाइन फॉर्मल्डिहाइड रेजिन दिख जाएगा, बेकेलाइट दिख जाएगा, लेकिन यूरिया फॉर्मल्डिहाइड नहीं दिखेगा। तो आप वो टेबल में देख सकते हो और जो भी एनसीईआरटी में दिया है सब कुछ इंपॉर्टेंट है। अब नाम से पता चल रहा है यूरिया और फॉर्मल्डिहाइड दोनों को जोड़ के बना हुआ रेजिन यूरिया फॉर्मल्डिहाइड होगा। तो यूरिया क्या होता है, N H two C O N H two, और फॉर्मल्डिहाइड क्या होता है, H C H O. N number of units इसकी, एन नंबर ऑफ यूनिट इसकी।
इसको वही H plus हीट किया, क्या बन गया, N H C O N H C H two, यहाँ से वैलेंसी फ्री, यहाँ से valency free, N number of units आपस में जोड़ दी मैंने यूरिया और फॉर्मल्डिहाइड की, तो ये बन गया आपका यूरिया फॉर्मल्डिहाइड रेजिन। Polymer, लेकिन मोनोमर आपको याद होना चाहिए, यूरिया ये रहा, फॉर्मल्डिहाइड ये रहा, बात समझ में आ गई। यूज वेरी इंपॉर्टेंट, कहाँ यूज होता है? अनब्रेकेबल क्रॉकरी। आजकल आपने क्रॉकरी देखी होगी, आप उसको फेंक दो टूटती नहीं है, तो वहां ये यूज होता है। वो क्रॉकरी बेसिकली इनकी बनी होती है, हमको ऐसा लगता है प्लास्टिक है, वो प्लास्टिक कौन सा प्लास्टिक है? यूरिया फॉर्मल्डिहाइड रेजिन है वो बेसिकली। अनब्रेकेबल क्रॉकरी, क्रॉकरी मतलब यूटेंसिल्स है ना, मतलब बर्तन जो होते हैं, अनब्रेकेबल प्लेट्स, कप्स आपने देखे होंगे, वहां पे यूज होता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है melamine formaldehyde, melamine formaldehyde resin. Melamine formaldehyde resin में एक तो मेलामाइन हमें स्ट्रक्चर बनानी आनी चाहिए मेलामाइन की, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। मेलामाइन की स्ट्रक्चर कैसे बनती है वो आप देख लो, यहां पाई, यहां पाई, यहां पाई, तीन तो नाइट्रोजन है ऑल्टरनेट पोजीशन पे रिंग के अंदर, और फिर जिन कार्बन पे नाइट्रोजन नहीं है, मतलब जहां जहां नाइट्रोजन नहीं है वहां पर आपको क्या लगा देना है, NH2 group लगा देना है, NH2 group लगा दिया, NH2 group लगा दिया, तो यानी कि सभी जगह पर आपका नाइट्रोजन उपलब्ध है, बस तीन तो यहाँ ऑल्टरनेट पोजीशन पे रिंग में है और तीन रिंग के बाहर है, और वो वहां पर है जहां पर नाइट्रोजन नहीं है। यहां से क्वेश्चन ऐसा भी आ जाता है कभी-कभी, जैसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके पास आ सकता है कि आपके मेलामाइन के स्ट्रक्चर में कितने नाइट्रोजन है, छह, कितने लोन पेयर है, छह। अरे भाई जितने नाइट्रोजन उतने ही लोन पेयर है, तो उतने छह, तो ये तो मेलामाइन की स्ट्रक्चर हो गई साहब। और मेलामाइन को किसके साथ जोड़ना है, फॉर्मल्डिहाइड के साथ जोड़ना है, ठीक है। तो फॉर्मल्डिहाइड के साथ आप जोड़ोगे, H plus हीट करोगे, तो यहाँ पर आपकी स्ट्रक्चर जो बन के आएगी वो कुछ ऐसी बन के आएगी, यहाँ पाई, यहाँ पाई, यहाँ पाई, यहाँ पर N H C H two और यहाँ से वैलेंसी फ्री, यहाँ पर वैलेंसी फ्री, यहाँ पर valency free, N number of unit. ये आपका मेलामाइन फॉर्मल्डिहाइड रेजिन है, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। मेलामाइन और फॉर्मल्डिहाइड के कॉम्बिनेशन से बन रहा है, मोनोमर ये दोनों है और ये Polymer है। फिर से इसका इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है, यूजेस। ये भी किसमें यूज होता है, अनब्रेकेबल, अनब्रेकेबल क्रॉकरी में यूज होता है, है ना, अनब्रेकेबल क्रॉकरी या अनब्रेकेबल यूटेंसिल्स के अंदर यूज होता है ये। मेरे हिसाब से बात क्लियर होगी, पोस्ट करके आप लोग नोट कर सकते हो।
नेक्स्ट बेटा on the basis of degradation, degradation के बेसिस पे भी हम लोग पॉलीमर्स को क्लासीफाई कर सकते हैं। जैसा कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, नायलॉन टू सिक्स बायोडिग्रेडेबल है। तो ये दो कैटेगरी के होंगे, एक होंगे non biodegradable, non biodegradable polymer, और एक होगा biodegradable, biodegradable polymer. Non biodegradable जो एनवायरनमेंट के साथ फ्रेंडली नहीं है, हजारों सालों तक भी वो खत्म नहीं होंगे, एनवायरनमेंट को पॉल्यूट करेंगे, वैसे के वैसे मेंटेन रहेंगे, बैक्टीरिया उसको डिकम्पोज नहीं कर सकते। Biodegradable which can be decomposed by bacteria, और वो कुछ टाइम के बाद एलिमिनेट हो जाते हैं, और या फिर वो रिसाइकलेबल है, उनको हम रिसाइकल कर सकते हैं। इनको हम रिसाइकल नहीं कर सकते, इनको हम रिसाइकल कर सकते हैं। इसके एग्जाम्पल अगर बात करें तो जैसे पॉलीथीन, वैसे तो जितने भी सिंथेटिक होते हैं पॉलीथीन, सिंथेटिक वाले सारे नॉन बायोडिग्रेडेबल ही होते हैं। पॉलीथीन हो गया, पीवीसी हो गया, ठीक है, ब्यूना एस हो गया, ब्यूना एन हो गया, etcetera. These all are non biodegradable polymers. तो बायोडिग्रेडेबल कौन है? स्टार्च, जो भी नेचुरली मिलते हैं भाई, जो भी नेचर हमें देता है ना, नेचर भाई नेचर आपको पता है प्रकृति ऐसी चीज़ है, वो जो भी हमें प्रदान कर रही है तो वो उसके इकोलॉजिकल सिस्टम को बैलेंस करते हुए प्रदान कर रही है। तो जितने भी नेचुरल Polymer है वो सब बायोडिग्रेडेबल होंगे, जैसे स्टार्च हो गया, सेलुलोज हो गया, है ना, ग्लाइकोजन हो गया। इसके अलावा आपको क्या याद रखना है, जैसे नेचुरल रबर हो गया, नेचुरल रबर भी हमें प्रकृति ने दिया है, एनवायरनमेंट ने दिया है, तो नेचुरल रबर भी आपका बायोडिग्रेडेबल ही है। इसके अलावा दो इंपॉर्टेंट जो मैन मेड है, एक तो नायलॉन टू सिक्स और एक पी एच बी वी। अभी पी एच बी वी मैंने नहीं पढ़ाया आपको, नायलॉन टू सिक्स मैं आपको पढ़ा चुका हूँ पॉलीअमाइड के अंदर अभी थोड़ी देर पहले, जिसमें ग्लाइसिन और कैप्रोइक एसिड आपको मोनोमर बताए थे मैंने, पॉलीअमाइड है। तो बायोडिग्रेडेबल, नॉन बायोडिग्रेडेबल, आप इसकी वो लिख सकते हो डेफिनेशन इजीली कि non biodegradable which are not decompose by bacteria, which are not environment friendly, which are not recyclable. Biodegradable जो कि रिसाइकलेबल है, बैक्टीरिया डिकम्पोज कर देते हैं, एनवायरमेंट फ्रेंडली है, वो सारे बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स होते हैं। क्लियर? अब बात कर लेते हैं हम थोड़ी सी पी एच बी वी के बारे में। वेरी इंपॉर्टेंट, पॉलिएस्टर, ये एक पॉलिएस्टर है। आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सा पॉलिएस्टर बायोडिग्रेडेबल Polymer है, तो वो पी एच बी वी है। कौन सा पॉलीअमाइड बायोडिग्रेडेबल है, तो नायलॉन टू सिक्स उसका एग्जाम्पल है। मेरे हिसाब से बात क्लियर होगी। ये सिंगल करेक्ट क्वेश्चंस में पूछा जा सकता है आपसे। अब पैटर्न चेंज हो चुका है तो आपको इसकी भी तैयारी रखनी है। पी एच बी वी बताता हूँ आपको, पोस्ट करके आप लोग नोट कर लेना इसको। P H B V full form क्या है? Poly beta hydroxy butyrate valerate, poly beta hydroxy butyrate valerate, ये इसका नाम है पीएचबीबी का। इसके अंदर दो मोनोमर होंगे, एक मोनोमर तो क्या होगा आप ध्यान से देखो इधर, एक तो होगा बेटा आपका सीओ और यहाँ पर OH और यहाँ पर OH। ये पोजीशन आपके अल्फा है, ये पोजीशन आपके बीटा है। बीटा पे हाइड्रोक्सी और चार कार्बन को ब्यूटाइल बोलते हैं कॉमन नेमिंग में, तो ये बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटायरिक एसिड है, इसको बोलेंगे बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटायरिक एसिड। दूसरा कौन सा Polymer होगा, सॉरी दूसरा कौन सा मोनोमर होगा, सी डबल ओ ओ एच, ये अल्फा ये बीटा, और यहाँ पर आपका सी एच टू और यहाँ पर आपका सी एच थ्री। अब की बार एक दो तीन चार पांच कार्बन का है, पांच कार्बन के लिए कॉमन नेमिंग में वेलर का इस्तेमाल किया जाता है। ये क्या होगा, beta hydroxy valeric acid. Common naming के अंदर वन टू थ्री फोर नहीं चलता जैसे आईयूपीएसी में चलता है, वहां अल्फा बीटा चलता है, ठीक है ना। जो भी आपका मेन फंक्शन ग्रुप है उसके रेस्पेक्ट में उसके बगल वाला कार्बन अल्फा, उसके बगल वाला बीटा, उसी तरह से हमने यहाँ पे लिख दिया है। अब क्या करना है, ये कार्बोक्सिलिक है और ये आपका अल्कोहल है, एस्टर का फॉर्मेशन करना है। एक से सी ओ एच में से ओ एच जाएगा और ओ एच में से एच जाएगा, यहां से तो ओ एच और यहां से एच जाएगा। एन नंबर ऑफ यूनिट्स इसकी लेंगे, एन नंबर ऑफ यूनिट्स इसकी लेंगे, क्या बनेगा देखते हैं। मैकेनिज्म वही ऐसे नहीं चलेगा, हीट करेंगे, वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकालेंगे। यहां तक कोई दिक्कत, कोई परेशानी, किसी प्रकार का चिड़चिड़ापन नहीं। यहां पर ऑक्सीजन इसको फ्री कर दिया, यहां पर आप देखोगे तो ये सी डबल बॉन्ड ओ, यहां पर ऑक्सीजन और यहां से सी डबल बॉन्ड ओ और यहां से ये इथाइल ग्रुप को लिख देता हूं इस तरह से, मेरे हिसाब से बात क्लियर होगी। यहां से वैलेंसी फ्री है और एक यहां से वैलेंसी फ्री है, यहां से OH और यहां से H जाएगा। एन नंबर ऑफ यूनिट्स इस तरह की कंबाइन होगी और आप लोग ध्यान से देखोगे तो ये आपका एक एस्टर लिंकेज आ गया और एन नंबर ऑफ यूनिट्स को कंबाइन करोगे तो ये पॉलीएस्टर बन जाएगा। इसको बोलते हैं पीएचबीवी। क्या बोलते हैं? पीएचबीवी बोलते हैं। बात समझ में आ गई? इसको नोट कर लो एक बार के लिए। हाँ भाई नोट कर लिया होगा आप लोगों ने। अब देखो आप, ये हो गया पीएचबीवी। अब on the basis of intermolecular forces, intermolecular forces के बेसिस पे भी आप लोग Polymers को क्लासीफाई कर सकते हो। अब देखो एनसीईआरटी में कैसे दिया है, जितने भी मैंने क्लासिफिकेशन लिए हुए हैं उसने हर एक Polymer को लेके उसी के अंदर सारी बातें लिखी हुई है, लेकिन हमें ये पता होना चाहिए ना कि क्या क्लासिफिकेशन है, किस तरह से उसको डिराइव किया गया है, वो सारी चीज़ें हमें क्लियरली पता होनी चाहिए। इसलिए मैं क्लासिफिकेशन के बेसिस पे आपको बता रहा हूँ कौन सी कैटेगरी में फॉल होगा। और ऐसा करने से एक ही Polymer को अपन चार चार पांच पांच बार पढ़ पा रहे हैं तो याद भी रह जाएगा, ठीक है ना। तो on the basis of intermolecular forces चार तरीके से क्लासीफाई है।
एक फोर्स होता है इलास्टोमर, एक होता है थर्मो प्लास्टिक, एक होता है आपका फाइबर और एक होता है थर्मोसेटिंग। ये चार तरह के फोर्सेस प्रेजेंट हो सकते हैं किसी भी Polymer के अंदर, और इन फोर्सेस का जो ऑर्डर होता है वो ऐसा होता है। सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग फोर्स थर्मोसेटिंग, फिर फाइबर, फिर थर्मोप्लास्टिक, फिर इलास्टोमर। अब इसके अंदर कौन से आएंगे, इसके अंदर कौन से आएंगे, फाइबर के अंदर कौन से आएंगे और थर्मोसेटिंग के अंदर कौन से आएंगे और कौन से फोर्सेस इनके अंदर लग रहे होंगे। इलास्टोमर के अंदर जो फोर्सेस प्रेजेंट होते हैं वो वांडरवाल फोर्सेस होते हैं, और वांडरवाल फोर्सेस बहुत वीक फोर्सेस होते हैं, ठीक है। थर्मोप्लास्टिक जो होता है, थर्मोप्लास्टिक वाले जो भी होंगे वो क्रॉस लिंकिंग Polymer होते हैं। साथ के साथ इसके अंदर एक ऐसी प्रॉपर्टी होती है कि सॉलिड से तुरंत लिक्विड और लिक्विड से तुरंत सॉलिड में चेंज हो सकता है, ठीक है। इसकी प्रॉपर्टी कुछ ऐसी होती है कि सॉलिड से लिक्विड में और लिक्विड से सॉलिड में चेंज हो जाता है, थर्मल कंडीशंस चेंज होती है। फाइबर वाले जो होते हैं इनके अंदर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है या फिर इसके अंदर डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन होते हैं, डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शंस होते हैं, ठीक है। और थर्मोसेटिंग सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गर फोर्सेस रखता है क्योंकि इनके अंदर कोवेलेंट बॉन्ड्स होते हैं। ये तो हो गई फोर्सेस की बात कि कौन-कौन से बॉन्ड्स, कौन-कौन से फोर्सेस इनके अंदर प्रेजेंट होते हैं। अब कौन-कौन से एग्जांपल्स इनके अंदर आएंगे Polymer के, वो भी इंपॉर्टेंट बात है। अब इलास्टोमर की बात करें तो इलास्टिक वाली प्रॉपर्टी किनके अंदर होती थी, रबड़ के अंदर होती थी, तो सारे रबड़ यहाँ पे आ जाएंगे। नेचुरल रबड़ यहाँ आ जाएगा, ब्यूना एन ब्यूना एस वो भी रबड़ थे, वो भी यहाँ आ जाएंगे, ब्यूना एन आ जाएगा, ब्यूना एस आ जाएगा, ठीक है। इसके अलावा आपका नियोप्रीन आ जाएगा। These all are rubber. और रबर के अंदर इलास्टोमर फोर्सेस होते हैं जो कि वीक फोर्सेस होते हैं। थर्मोप्लास्टिक नाम से पता चल रहा है, प्लास्टिक वाले जितने भी पॉलीमर्स होंगे सब इसमें आ जाएंगे, जैसे कि पॉलीथीन, पॉलीथीन, पीवीसी, जितने भी होमोपॉलीमर हम लोगों ने पढ़े थे वो सब इसके अंदर फॉल हो जाएंगे। टेफ्लॉन, ठीक है, पॉलीविनाइल क्लोराइड, पॉलीस्टाइरीन, ये सब इसके अंदर फॉल होंगे, एक्सेट्रा। फाइबर वाली कैटेगरी मैंने आपको बताया था, फाइबर वाले में पॉलिएस्टर और पॉलीमाइड, इनके अंदर hydrogen bonding, dipole dipole interaction भी होते हैं और ये फाइबर कैटेगरी के होते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर कौन आ जाएंगे, सारे तो पॉलिएस्टर, पॉलिएस्टर में टेरिलीन वगैरह जो भी आपको पढ़ाए थे पॉलिएस्टर, और सारे पॉलीमाइड जितने भी नायलॉन वाले थे वो सब इसके अंदर आ जाएंगे। Thermosetting covalent bonds, strong covalent bonds resins के अंदर प्रेजेंट होते हैं जो हार्ड प्लास्टिक होते हैं, जैसे बेकेलाइट रेजिन, बेकेलाइट आ जाएगा इसके अंदर, इसके अंदर मेलामाइन फॉर्मल्डिहाइड आ जाएगा, मेलामाइन रेजिन आ जाएगा, एटसेट्रा। इसके अंदर ये सारे एग्जाम्पल्स आ जाएंगे। बात समझ में आती है? ठीक। अब चाहो तो आप इनको डिटेल में पहले तो ये नोट कर लो, ये इंपॉर्टेंट बात थी, सारा का सारा Polymer मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। इनके बारे में थोड़ी सी कैसे लिख के आना है पूछ लेगा, इलास्टोमर फोर्सेस क्या होते हैं, थर्मोप्लास्टिक क्या होते हैं, तो वो यहाँ पर इस तरह से आपको लिखना है। इलास्टोमर्स क्या होते हैं? These are the polymers having very weak intermolecular forces between the polymer chain. The weak forces permit the polymer to be stretched. Elastomers thus possess elastic character. Example vulcanized rubber. जितने भी रबर कैटेगरी के होते हैं सब इलास्टोमर में फॉल करते हैं। खींचोगे तो खिंच जाएगा, वापस अपनी पोजीशन पे आ जाएगा। बता दिया मैंने आपको, सिंपल भाषा में बताया था थोड़ी देर पहले। फाइबर्स, फाइबर्स के अंदर पॉलिएस्टर्स और पॉलीअमाइड यानी कि नायलॉन वाले सारे आ जाते हैं। These are the polymers which have strong intermolecular forces between the chains. These are either hydrogen bonds और डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन। ये लिखा था मैंने, हाइड्रोजन बॉन्ड और डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन, ठीक है। थर्मोप्लास्टिक मैंने बताया था जो सॉलिड से लिक्विड और लिक्विड से सॉलिड में चेंज हो जाते हैं। These are the polymers in which the intermolecular forces of attraction are intermediate between those of elastomers and fibres. इसके अंदर जो फोर्सेस होते हैं वो इलास्टोमर्स और फाइबर्स के बीच के अंदर लाई करते हैं। These polymers do not have any cross link between the chains. शायद मैंने वहां पे आपको क्रॉस लिंकिंग बोल दिया था, मतलब मैं बोलना वही चाह रहा था कि क्रॉस लिंकिंग नहीं होती है ना, कोई क्रॉस लिंकिंग नहीं होती इनके अंदर। They can be easily moulded on heating, easily ये हीटिंग के अंदर मोल्ड हो जाते हैं, सॉलिड से लिक्विड और लिक्विड से सॉलिड के अंदर चले जाते हैं ना। तो यहाँ पे thermoplastic soften on heating and become hard on cooling. Polythene, polystyrene, polyvinyl chloride etcetera इसके एग्जांपल्स हैं, वो मैं आपको लिखा चुका हूँ। थर्मोसेटिंग Polymers, इनके अंदर कोवेलेंट फोर्सेस होते हैं। They have extensive cross link form between polymer chain on heating, they undergo a permanent change on heating. मतलब ये परमानेंट चेंज में जाएंगे। एक बार आपने इसको गर्म किया तो फिर ये पिघले ही रह जाएंगे, और अगर आपने इसको ठंडा किया तो सॉलिड भी सॉलिड फॉर्म में रह जाएंगे। बेकेलाइट, मेलामाइन, ये एग्जाम्पल मैंने वहाँ लिखे थे, ये एग्जाम्पल यहाँ पे लिखे हुए, इसी तरह से आपको लिख के आया, ठीक है। बात समझ गए, ये थ्योरी वाला पोर्शन पूरा कवर हो गया। अब बात करेंगे क्वेश्चंस की। तो क्वेश्चन का पैटर्न अब जो आने वाला है, और मतलब लिया सब पहले का ही, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही हम लोग डिस्कस करेंगे, लेकिन जो पैटर्न अब आने वाला है उसके हिसाब से हम लोग क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, है ना। सबसे पहले तो देखो यहाँ पर प्रीवियस ईयर में जो भी क्वेश्चंस आए हैं, मल्टीपल करेक्ट क्वेश्चन, मतलब ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस जो आए उनको डिस्कस कर लेते हैं हम लोग। जैसे पहला क्वेश्चन है आपका स्टार्च इज Polymer ऑफ। जैसे ही क्वेश्चन आपको दिखेगा आपको पोस्ट करना है, खुद से ट्राई करना है, पूरा चैप्टर आपका पढ़ा दिया गया है, ठीक है। अगर आप खुद से ट्राई कर रहे हो ईमानदारी से तो आपके लिए भले वाली बात है, नहीं कर रहे तो फिर आपका ही नुकसान है, है ना। मैं बहुत सीधी सीधी बात करता हूँ, बुरा लग जाता है वो बात अलग है। तो starch is a polymer of, starch किसका Polymer है? अल्फा डी ग्लूकोपायरानोज का बायोमोलिक्यूल का ये टॉपिक है। तो यहाँ पे अल्फा डी ग्लूकोज दिया है, बीटा डी ग्लूकोज दिया है, तो स्टार्च तो अल्फा डी ग्लूकोज का है क्योंकि बीटा का तो सेल्यूलोज होता था।
Nylon six six is made by using, मैंने बोला था नायलॉन सिक्स सिक्स किससे बनता है, दोनों मोनोमर आपको पता होने चाहिए, एक एडिपिक एसिड होता था और दूसरा हेक्सामिथिलीन डायमीन। अब ढूंढ लो यहाँ पे क्या है, तो यहाँ पर एडिपिक एसिड तो दिया है, हेक्सामिथिलीन डायमीन नहीं दिया, तो एडिपिक तो लगाएंगे ठीक। Polymer which has amide linkages, ऐसे पॉलीमर्स जिसमें अमाइड लिंकेजेस होते हैं वो क्या कहलाते हैं, पॉलीअमाइड्स। पॉलीअमाइड्स में क्या क्या पढ़ा था हमने, नायलॉन, तो यहाँ पर क्या जाएगा बेटा सिंपली नायलॉन सिक्स सिक्स। नायलॉन सिक्स सिक्स आपका पॉलीअमाइड है, टेरिलीन आपका पॉलिएस्टर है, टेफ्लॉन तो सिंपल एडिशन पॉलीमर था, बेकेलाइट में आपका कोई पॉलीअमाइड लिंकेज नहीं है। जिगलर नाटा कैटलिस्ट, मैंने आपको बताया था जिगलर नाटा कैटलिस्ट क्या होता था, tri ethyl aluminium plus titanium tetrachloride. अब इस ट्राई इथाइल एल्यूमिनियम की जगह आपको A L two E T whole six भी देखने को मिल सकता है, ये मैंने आपको पहले भी बताया था, ठीक है ना। तो वही चीज़ यहाँ पर आप देख लो, ये वाला ऑप्शन हो जाएगा A L two E T whole six plus T I C L four, clear. Monomer of given polymer is, आपको पॉलीमर दिया हुआ है, इसका मोनोमर आपको बताना है। तो ये सिंपली आप देख सकते हो कि सिंगल टाइप के मोनोमर से बना हुआ है, यानी कि होमोपॉलीमर है, और ये एडिशन पॉलीमराइजेशन से बना होगा। पाई बॉन्ड, जहां जहां से वैलेंसी फ्री हो रही है उस वैलेंसी को वापस जोड़ के हम उसकी जगह पाई बॉन्ड बना देंगे और कुछ नहीं करने वाले। तो यहाँ पर क्या होगा, देखो आप, ये सी एस थ्री, फिर यहाँ पर कार्बन, फिर सी एस थ्री, और यहाँ पर ये जो सी एच टू लिखा हुआ है, यहाँ से यहाँ से वैलेंसी फ्री, हम यहाँ पे पाई बॉन्ड बना देंगे, ये आपका मोनोमर आ जाएगा। अब यहाँ पे वन टू थ्री, ये क्या आ गया आपका टू मिथाइल, टू मिथाइल और prop one ene, two methyl prop one ene, ये आपका इसका मोनोमर हो जाएगा। तो टू मिथाइल प्रॉप इन या two methyl prop one ene कहाँ पे दिया है, ये ऑप्शन में दिया है, सिंपल है। Which of the following is a nitrogen containing polymer. अब नाइट्रोजन कंटेनिंग पॉलीमर कौन सा हो सकता है, तो मेलामाइन फॉर्मल्डिहाइड रेजिन हो सकता है, या फिर आपका नायलॉन हो सकता है। नायलॉन के जितने भी थे सब में नाइट्रोजन आ रहा था। पॉलीविनाइल क्लोराइड में तो नाइट्रोजन नहीं आएगा, बैकेलाइट में नाइट्रोजन नहीं है, नायलॉन के अंदर नाइट्रोजन है, टेरिलीन के अंदर भी नाइट्रोजन नहीं है। सिंपल सिंपल इस टाइप के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। Buna S is a polymer of, Buna S के बारे में बताया था, ब्यूना क्या रिप्रेजेंट करता है, एस क्या रिप्रेजेंट करता है, पूरी बातें हम लोगों ने डिस्कस करी थी। ब्यूना का मतलब ब्यूटा वन थ्री डाइन, एस का मतलब स्टायरीन। तो वो ये देख लो आप, butadiene only, styrene only, butadiene and nitrile, butadiene and styrene. तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ब्यूटाडाइन एंड स्टायरीन दोनों का मिला के हमारा ब्यूना एस बनता है। Condensation product of caprolactam is, caprolactam अभी पढ़ा है थोड़ी देर पहले, नायलॉन सिक्स का मोनोमर जो होता है वो कैप्रोलेक्टम होता है। तो कंडेंसेशन प्रोडक्ट कैप्रोलेक्टम का क्या देगा हमको, नायलॉन सिक्स देगा भाई। सेवन मेंबर की रिंग होती है जिसमें एक नाइट्रोजन होता था।
Preparation of nylon from hexamethylene diamine and adipic acid is an example of. अब एडिपिक एसिड और हेक्सामिथिलीन डायमीन से नायलॉन सिक्स सिक्स का फॉर्मेशन होता है, और वो कैसा Polymer था, कंडेंसेशन Polymer था। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन। क्लियर? अब सारा तो हो नहीं सकता क्योंकि एडिशन कंडेंसेशन अलग अलग प्रोसेस है। Structure of some common polymers are given which are correctly presented. अब हमें बताना है कौन से स्ट्रक्चर यहाँ पर Polymer के सही लिखे हुए हैं नाम के हिसाब से। तो टेफ्लॉन जो होता था वो टेट्राफ्लोरो पॉलीथिलीन होता है, ये बिल्कुल सही लिखा हुआ है। नायलॉन सिक्स सिक्स हेक्सामिथिलीन डायमीन और एडिपिक एसिड, तो यहाँ पे छह कार्बन हेक्सामिथिलीन डायमीन और यहाँ पे चार पाँच छह कार्बन यहाँ पर भी एडिपिक एसिड है, ये भी बिल्कुल सही है। टेरिलीन में आपको पता होना चाहिए कि थैलिक एसिड लेते थे, कौन सा वाला, टेरिफ्थैलिक वन फोर वाला, तो वो वन फोर वाला टेरिफ्थैलिक एसिड लिया और इथिलीन ग्लाइकोल लिया, ये भी सही है, यानी कि सारे सही है, तो ऑल ऑफ these आ जाए, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्लियर? इस तरह के क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिल सकते हैं कि मैच द कॉलम है, मैच द कॉलम से ही आपको A B C D option बना के दे दिया। थोड़ा सा लॉन्ग क्वेश्चन हो गया लेकिन इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो क्या दिया हुआ है, हाई डेंसिटी पॉलीथीन। हमें बताना है ब्रांच चेन Polymer होगा, लीनियर Polymer होगा, स्ट्रॉन्ग कोवेलेंट बॉन्ड होंगे या क्रॉस लिंक या नेटवर्क Polymer होगा। हाई डेंसिटी पॉलीथीन, फिर next polyvinyl chloride, low density polythene, bakelite और मेलामाइन। तो हाई डेंसिटी पॉलीथीन जो होता था वो लीनियर Polymer होता था, लीनियर होता था तभी तो उनके बीच में गैप कम होता था, तो इसलिए high density polymer linear polymer होगा। तो पहले का तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर बोला है पॉलीविनाइल क्लोराइड। पॉलीविनाइल क्लोराइड कैसा होता था आपका, एग्जाम्पल लिखाया था मैंने, हाई डेंसिटी पॉलीथीन होता था पॉलीविनाइल क्लोराइड, तो इसका आंसर भी बी हो जाएगा। Low density polymer, low density polythene जो होता था उनके बीच में ब्रांचिंग आती थी तभी तो गैप क्रिएट होते थे, और गैप क्रिएट होते थे इसलिए डेंसिटी कम होती थी, तो ब्रांच Polymer जो होगा वो आपका लो डेंसिटी पॉलीथीन हो जाएगा। बेकेलाइट और मेलामाइन वो कैसे होते हैं, क्रॉस लिंकिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं। अभी दिखाया था बेकेलाइट बना के, मेलामाइन बना के, उसमें क्रॉस लिंकिंग स्ट्रक्चर्स बनते हैं, तो यहाँ पर डी ऑप्शन तो आएगा ही, और साथ के साथ उसमें कोवेलेंट फोर्सेस होते हैं, वो भी अभी अपन ने देखा था थर्मोसेटिंग वाली कैटेगरी में, यानी कि यहाँ पर सी भी आ जाएगा। तो B B A C D ऐसा ऑप्शन कहाँ पर है, तो ये सी ऑप्शन में है, B B A C D. Clear? Pause करके आपको सॉल्व करना है, आप जितना टाइम लेना चाहो लो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको पोज करके सॉल्व करना है, रुका नहीं रहूंगा मैं, ऐसे तो ना एक घंटा आप ट्राई करते रहोगे मैं रुका रहूंगा।
वापस से नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आप, ठीक है, मैच द कॉलम का क्वेश्चन है। पॉलीथीन, अच्छा दो ही चीज बतानी है, एडिशन है या कंडेंसेशन। पॉलीथीन क्या है? एडिशन, ए ऑप्शन। ब्यूना एस क्या है? एडिशन। नायलॉन सिक्स सिक्स क्या है? कंडेंसेशन। नायलॉन सिक्स क्या है? कंडेंसेशन। डेक्रोन क्या है? Condensation. A A triple B, A A triple B कहाँ पे आ रहा है? ए के ऑप्शन है, C option, A triple B वाला, सिंपल, क्लियर है। अब वन मार्क्स के क्वेश्चन, अभी हम लोगों ने जो देखे वो भी वन मार्क्स के क्वेश्चन थे, वो ऑब्जेक्टिव पैटर्न जो अभी नया इंट्रोड्यूस होने वाला है टर्म वन, उसके लिए मैंने बताया। अब वन मार्क्स के क्वेश्चन देखो आप, पहला क्वेश्चन यहाँ पे लिखा हुआ है, ये क्वेश्चन आप खुद से एक बार ट्राई करो। हाँ भाई कर लिया होगा आप लोगों ने। तो arrange the following polymers in the increasing order of their intermolecular forces. तो हमें बताना है इंटरमोलिकुलर फोर्सेस के बेसिस पे इनको कैसे अरेंज कर सकते हैं। तो मैंने आपको बताया था सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है थर्मोसेटिंग, फिर फाइबर, फिर थर्मोप्लास्टिक, फिर इलास्टोमर। तो हमें पता होना चाहिए कौन सा किस कैटेगरी में फॉल करता है। पॉलीस्टाइरीन, पॉलीस्टाइरीन क्या होता है बेटा? थर्मोप्लास्टिक होता है, थर्मोप्लास्टिक। बस ये हमें पता होना चाहिए कौन सी की कैटेगरी में कौन फॉलो आ रहा है। टेरिलीन जो है वो पॉलीएस्टर है, वो किस में आएगा? फाइबर वाली कैटेगरी में आएगा। और ब्यूना एस जो है वो रबर है, वो इलास्टोमर की कैटेगरी में आएगा। बस अब आप इसको बहुत आसानी से अरेंज कर सकते हो। इलास्टोमर सबसे वीक होगा, सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा फाइबर, यानी कि सबसे आगे तो टेरिलीन आ जाएगा, टेरिलीन के बाद <clears throat> आपका आ जाएगा पॉलीस्टाइरीन, और पॉलीस्टाइरीन के बाद आपका क्या आ जाएगा? ब्यूना एस आ जाएगा। सबसे एंड में आपका ब्यूना एस आ जाएगा, ठीक है, ये आपका ऑर्डर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, arrange the following polymers in the increasing order of their intermolecular forces, terylene, polythene, neoprene. Again वही क्वेश्चन है, बस यहाँ पर नाम चेंज कर दिया गया है Polymer का, तो उसके हिसाब से हमें आंसर करना है। पोस्ट करके आप लोग ट्राई करेंगे। सबसे आगे अगेन यहाँ पर आप देखोगे तो टेरिलीन आएगा, क्योंकि वो फाइबर वाली कैटेगरी में आता है, उसमें फाइबर वाले इंटरमोलिकुलर फोर्सेस होते हैं। फिर पॉलीथीन आएगा, क्योंकि उसमें क्या होते हैं बेटा, उसके अंदर आपके थर्मोप्लास्टिक वाले थर्मोप्लास्टिक वाले यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं इंटरमोलिकुलर फोर्सेस। फिर आपका नियोप्रीन आएगा, क्या आएगा? नियोप्रीन आएगा, ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है write the name and structure of the monomers of the following polymer. मैंने आपको बोला था कि इसी तरह के क्वेश्चन आपको बार बार देखने को मिलेंगे, या तो आपसे मोनोमर पूछ लेगा या मोनोमर देके उसका Polymer पूछ लेगा। तो ब्यूना एस में वन थ्री ब्यूटाडाइन, इसका जो मोनोमर होता है एक तो होता है वन थ्री ब्यूटाडाइन, और वन थ्री ब्यूटाडाइन के साथ एस के रिप्रेजेंट करता है, स्टायरीन को रिप्रेजेंट करता है, जिसकी शक्ल जो होती है वो कुछ ऐसी होती है, या तो आप इसको पीएच लिख के लिख दो या फिर इस तरह से बेंजीन रिंग भी बना सकते हो। तो ये दोनों इसके मोनोमर है ब्यूना एस के।
Which of the following is a natural polymer, हमें बताना है इसमें से नेचुरल Polymer कौन है। तो मैंने आपको बताया था नेचुरल पॉलीमर्स के सारे एग्जांपल्स। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ब्यूनाइज जो है वो सिंथेटिक है, पीवीसी भी सिंथेटिक है, लेकिन जो प्रोटीन है वो नेचुरली फॉर्म होता है, इसलिए यहाँ पर प्रोटीन आपका नेचुरल Polymer हो जाएगा। सिंपल सिंपल एक एक नंबर के सवाल है, सीधे आंसर लिखना है। Based on molecular forces what type of polymer is neoprene. Neoprene बेटा रबर होता है, मैंने आपको बताया था नियोप्रीन जो है वो एक सिंथेटिक रबर होता है, और सिंथेटिक रबर है तो वो किस कैटेगरी में आएगा, इलास्टोमर की कैटेगरी में आएगा। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा आपका, इलास्टोमर्स। इसका आंसर हो जाएगा इलास्टोमर्स, ठीक है। डिफाइन द टर्म पॉलीमराइजेशन। जब हमने लेक्चर स्टार्ट किया था तो सबसे पहले पॉलीमराइजेशन की डेफिनेशन ही पढ़ी थी, तो डेफिनेशन लिखनी है पॉलीमराइजेशन की, और तो कुछ नहीं करना, ठीक है। Repeating units of monomers to form macromolecule having higher molecular masses, having higher molecular masses termed as polymerization, ठीक है। मोनोमेरिक यूनिट्स को रिपीट करने से बनने वाले पॉलीमर्स पॉलीमराइजेशन कहलाता है। इस ये जो भी आपका Polymer लिखा हुआ है, ये पूछा है कि ये होमोपॉलीमर है या कोपॉलीमर है, ठीक है। तो यहाँ पे देख के पता चल रहा है ये पॉलीविनाइल क्लोराइड है, और पॉलीविनाइल क्लोराइड जो है वो होमोपॉलीमर से बनता है। और होमोपॉलीमर क्या होता है इसका, इसका होमोपॉलीमर होता है विनाइल क्लोराइड। विनाइल क्लोराइड की एन नंबर ऑफ यूनिट्स को मैं आपस में हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर पे जब मैं इसको पॉलीमराइज करूंगा तो ये कन्वर्ट हो जाएगी पॉलीविनाइल क्लोराइड में, इस तरह से, ठीक है। ये आपका पीवीसी हो जाएगा, ये आपका विनाइल क्लोराइड हो जाएगा, और ये एक होमोपॉलीमर है विनाइल क्लोराइड, और ये आपका एक होमोपॉलीमर है, होमोपॉलीमर, ठीक है, सिंपल है। Name the polymer which is use for making non non stick cooking utensils. Non stick cooking utensils के लिए मैंने आपको बताया था टेफ्लॉन की कोटिंग करते हैं, ठीक है। तो नॉन स्टिक कुकिंग यूटेंसिल्स के लिए जो Polymer होगा वो कौन सा होगा, टेफ्लॉन होगा। और टेफ्लॉन की शक्ल कैसी होती है, टेफ्लॉन की शक्ल होती है C F two C F two, यहाँ से वैलेंसी फ्री, यहाँ से वैलेंसी फ्री, और इसको एन टाइम्स लिख दो, ये हो जाएगा। पॉलीटेट्राफ्लोरोइथीन भी लिख सकते हो आप इसको।
What does six comma six indicate in the name of nylon six six? तो नायलॉन सिक्स सिक्स में मैंने आपको बताया था कि जो भी नायलॉन के आगे संख्या लिखी हुई है, जो भी नंबर नायलॉन के आगे लिखा हुआ है, वो क्या रिप्रेजेंट करता है? वो कार्बन्स की नंबर रिप्रेजेंट करता है। जो भी उसके मोनोमर है उनके अंदर कितने कार्बन्स आ रहे हैं वो ये नंबर रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ दो बार ये नंबर लिखा हुआ है, इसका मतलब इसके दो मोनोमेरिक यूनिट है और दोनों मोनोमेरिक यूनिट में यहाँ पर छह कार्बन है, ठीक है। तो six comma six represent two monomeric unit, two monomeric units having six carbon each, ठीक है। और नायलॉन सिक्स सिक्स के जो मोनोमर होते हैं वो क्या होते हैं? हेक्सामेथिलीन डाइअमीन और दूसरा होता है एडिपिक एसिड। दूसरा क्या होता है? एडिपिक एसिड। ये दो इसके मोनोमर्स होते हैं। हेक्सामिथिलीन डाइअमीन जो है उसकी शक्ल N H two C H two whole six N H two होती है और एडिपिक एसिड की जो शक्ल है वो कार्बोक्सिलिक एसिड इस तरफ और फिर चार बार सी एच टू फिर कार्बोक्सिलिक एसिड। तो आप देख सकते हो दोनों के अंदर छह छह कार्बन आ रहे हैं, ठीक है। What is the primary structural feature necessary for a molecule to make it useful in a condensation polymerization reaction? Condensation अगर आपको कराना है तो क्या नेसेसरी चीज होनी चाहिए मोनोमेरिक यूनिट के पास, तब जाके कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन हो सकता है। तो कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन होने के लिए कम से कम एक मोनोमेरिक यूनिट में दो फंक्शनल ग्रुप मौजूद होने चाहिए, तभी जाके वो पॉलीमराइज कर सकता है। They should contain, they should contain bifunctional groups. Bifunctional groups होने चाहिए जो भी आपकी मोनोमेरिक यूनिट है, then only it can undergo condensation polymerization, ठीक है। What is the difference between the two notation nylon six and nylon six six? तो नायलॉन सिक्स जो है वो आपका क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि यहाँ पे जो मोनोमर होगा वो कैप्रोलैक्टम होगा, सिंगल मोनोमेरिक यूनिट होगी नायलॉन सिक्स की और वो क्या होगी? कैप्रोलैक्टम। नायलॉन सिक्स सिक्स क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? नायलॉन सिक्स सिक्स रिप्रेजेंट कर रहा है कि इसके अंदर दो मोनोमेरिक यूनिट्स होंगे और दोनों के अंदर छह छह कार्बन होंगे, सिक्स सिक्स कार्बन होंगे। और वो दो मोनोमेरिक यूनिट कौन सी होंगी? हेक्सामिथिलीन डाइअमीन, बार बार लिखना पड़ रहा है, है ना, hexamethylene diamine plus adipic acid. देख सकते हो आप इसी इसी तरह के सवाल बार बार पूछे जा रहे हैं, ठीक है। नायलॉन के ऊपर बहुत ज्यादा सवाल पूछे जाते हैं। Write the names and structure of the monomers of the following polymer. PHBV अभी मैं थोड़ी देर पहले आपको पढ़ा के निकला था कि पीएचबीवी जो है एक बायोडिग्रेडेबल Polymer होता है, जो एक पॉलिएस्टर होता है। एक नायलॉन वाला भी जो है, जो पॉलीअमाइड होता है, वो भी बायोडिग्रेडेबल होता है, जिसका नाम मैंने आपको नायलॉन टू सिक्स बताया था। तो पीएचबीवी की फुल फॉर्म मैंने आपको बताई थी कि poly beta hydroxy butyrate को बीटा हाइड्रोक्सी वेलेरेट, ये इसकी फुल फॉर्म होती है पीएचबीवी की। तो इसके अंदर दो मोनोमेरिक यूनिट्स हैं और वो दो मोनोमेरिक यूनिट्स कौन-कौन सी हैं, एक तो है इसके अंदर बीटा, ये अल्फा है, ये बीटा है, this is what beta hydroxy, क्योंकि चार कार्बन का ये कार्बोक्सिलिक एसिड है इसलिए इसको ब्यूटायरिक एसिड बोलते हैं, बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटायरिक एसिड, ठीक है। और दूसरी मोनोमेरिक यूनिट जो होगी वो क्या होगी, यहाँ पर इस तरह से ये कार्बोक्सिलिक एसिड है, यहाँ पर OH ग्रुप बीटा पोजीशन पे ही लगा है, ये होगा आपका बीटा हाइड्रोक्सी वेलेरिक एसिड। पांच कार्बन के लिए वेलर यूज करते हैं तो बीटा हाइड्रोक्सी वेलेरिक एसिड, यहां से OH यहां से H, इसी लेक्चर में पढ़ाया है पूरा, आप देख सकते हो पीएचबीवी के बारे में। What are biodegradable polymers, give one example. Example तो अभी पीएचबीवी का ही देख सकते हो आप। और बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स क्या होते हैं, जो समय के साथ नेचर में खुद खुद ब खुद खत्म हो जाए या फिर किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा वो खत्म हो जाए, तो वो आपके कैसे होते हैं, बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स, ठीक है। तो यहाँ पे लिख भी सकते हो those polymers which degrade, which degrade themselves by own or with the help, with the help of microorganism with time are known as biodegradable polymer. वो कैसे होते हैं, बायोडिग्रेडेबल Polymer होते हैं, जो समय के साथ खुद से खत्म हो जाए या फिर किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म जैसे बैक्टीरिया वगैरह जो होते हैं वो उनको डिकम्पोज कर दे। बात समझ में आती है। ऐसे एग्जाम्पल आपको मैं बता चुका हूं कि एक पॉलीअमाइड का एग्जाम्पल भी बताया था और एक पॉलीएस्टर का एग्जाम्पल भी बताया था। पॉलीएस्टर और पॉलीअमाइड दोनों का एग्जाम्पल मैं आपको बता चुका हूँ। पॉलीअमाइड जो था वो क्या था, नायलॉन टू सिक्स था, और पॉलीएस्टर क्या था, अभी देख के आए, पी एच बी वी था, polyhydroxy beta, polybeta hydroxy butyrate beta hydroxy valerate, ठीक है। तो ये दो एग्जाम्पल आपको याद रखना है। अब दो मार्क्स के क्वेश्चन है, ये तो एक एक मार्क्स के क्वेश्चन थे। अब दो मार्क्स का पहला क्वेश्चन है आपके पास, define thermoplastic and thermosetting polymers, give one example of each. Thermoplastic और थर्मोसेटिंग Polymer की डेफिनेशन मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं कैसे आपको लिखनी है। केवल मैं यहाँ पे थोड़ा सा अंतर करके बताता हूं कि थर्मोप्लास्टिक जो होते हैं, थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग, अंतर क्या है? थर्मोप्लास्टिक पॉलीमर्स जो होते हैं बेटा, थर्मोप्लास्टिक के अंदर फोर्सेस जो होते हैं वो in between, in between elastomers and fibres, elastomers और फाइबर्स के बीच के जो फोर्सेस होते हैं वो थर्मोप्लास्टिक के अंदर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और ये बहुत जल्दी मोल्डेड हो जाते हैं, है ना। टेम्परेचर के साथ अगर टेम्परेचर बढ़ा दोगे तो सॉफ्ट हो जाएंगे, टेम्परेचर कम कर दोगे हार्ड हो जाएंगे। On increasing temperature, on increasing temperature they become soft, they become soft and on decreasing, on decreasing they become hard, है ना। जैसे टेम्परेचर ऊपर नीचे करेंगे सॉफ्ट और हार्ड होते रहेंगे, ठीक है। इसके एग्जाम्पल्स जो थे, इसके एग्जाम्पल्स आपको बताए थे मैंने कि सारे के सारे जितने भी प्लास्टिक वाले मटेरियल है वो सब थर्मोप्लास्टिक के अंदर आ जाएंगे। जैसे आप पॉलीइथीन देख लो, जैसे आप पीवीसी देख लो, जैसे आप यहाँ पर पॉलीस्टाइरीन देख लो, है ना, etcetera. These all are thermoplastic. Thermosettings क्या होते हैं? थर्मोसेटिंग्स के अंदर कोवेलेंट फोर्सेस होते हैं, कोवेलेंट बॉन्ड्स होते हैं या कोवेलेंट फोर्सेस यहाँ पर मौजूद होते हैं। सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग फोर्सेस थर्मोसेटिंग पॉलीमर्स के अंदर होते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट बात, they can not change their shapes, change their shapes with temperature. Temperature के साथ ये शेप अपना चेंज नहीं करते, ये हार्ड प्लास्टिक होते हैं। कैसे होते हैं? Hard plastic, because they contain strong cross linked between them, cross link between them. इनके अंदर क्रॉस लिंकिंग होती है, इस कारण से ये अपना शेप चेंज नहीं करते टेम्परेचर के साथ, और ये हार्ड होते हैं बहुत ज़्यादा। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि बेकेलाइट ले सकते हो, बेकेलाइट, यूरिया फॉर्मल्डिहाइड रेजिन ले सकते हो, यूरिया फॉर्मल्डिहाइड रेजिन ले सकते हो, या फिर आप यहाँ पर मेलामाइन फॉर्मल्डिहाइड रेजिन भी ले सकते हो, मेलामाइन फॉर्मल्डिहाइड रेजिन भी ले सकते हो, ठीक है सर, मेलामाइन फॉर्मल्डिहाइड रेजिन ये भी आप ले सकते हो। क्लियर है? नेक्स्ट है आपके पास distinguish between homopolymers and copolymers. इसके बारे में भी मैंने बहुत अच्छे से डिस्टिंग्विश करके आपको बता रखा है, है ना। आप पोस्ट करके खुद से लिखो, मेन बात वो है, है ना। मैं आपको पढ़ा चुका हूँ सब कुछ, अपन डिस्कशन कर रहे हैं कि कैसे कैसे क्वेश्चन आए, आप चेक करो कि आप उसका आंसर लिख पा रहे हो या नहीं लिख पा रहे हो। होमोपॉलीमर्स और कोपॉलीमर्स के बीच में अंतर। होमोपॉलीमर्स ऐसे पॉलीमर जो सिंगल मोनोमेरिक यूनिट से बनते हैं, कोपॉलीमर जो एक से ज्यादा डिफरेंट मोनोमेरिक यूनिट से बनते हैं, ठीक है। एक बार खुद से लिखने की कोशिश करो, चलो हाँ भाई लिखे आपने। तो होमोपॉलीमर में सबसे पहला अंतर होमोपॉलीमर और कोपॉलीमर का कि होमोपॉलीमर तो सिंगल टाइप के मोनोमर से बनेंगे, ठीक है, they are formed by single monomeric unit, single monomeric unit, ये सिंगल मोनोमेरिक यूनिट के द्वारा बनेंगे, इसलिए इनको होमोपॉलीमर बोला जाता है। अगर कोपॉलीमर की बात करें तो they are formed by, they are formed by two और more different monomeric unit, different monomeric units, ठीक है। होमोपॉलीमर सिंगल टाइप के मोनोमेरिक यूनिट से बनते हैं, कोपॉलीमर दो या दो से ज्यादा डिफरेंट मोनोमेरिक यूनिट से मिलके बने होते हैं। अब बस एग्जाम्पल लिखना है, और तो क्या अंतर करोगे, बस ये अंतर करना है, एग्जाम्पल लिख देंगे। एग्जाम्पल में यहाँ पर जैसे पीवीसी आ जाएगा, पॉलीथीन आ जाएगा, पॉलीस्टाइरीन आ जाएगा, टेफ्लॉन आ जाएगा, these all are polystyrene आ जाएगा, टेफ्लॉन आ जाएगा, etcetera, these all are homopolymer, single type के मोनोमर से बने हुए। यहां पर आप एग्जाम्पल लिखोगे तो मैंने आपको बताया था ब्यूना एस आ जाएगा, ब्यूना एन आ जाएगा, नायलॉन सिक्स सिक्स आ जाएगा, नायलॉन टू सिक्स आ जाएगा, ठीक है, टेरिलीन आ जाएगा। जितने चाहो उतने एग्जाम्पल लिख सकते हो, आपको याद होने चाहिए कौन एक से ज्यादा डिफरेंट मोनोमेरिक यूनिट से बन रहा है, कौन सिंगल टाइप के मोनोमेरिक यूनिट से बन रहा है, दैट्स इट, ठीक है। Next question, explain the following terms giving a suitable example for each. Condensation polymer और एडिशन पॉलीमर में क्या अंतर है ये हमें बताना है, ये भी हम लोग सीख चुके हैं, ठीक है। तो एडिशन पॉलीमर जो होते हैं, एडिशन पॉलीमर जो होते हैं वो कौन बनाते हैं और कंडेंसेशन पॉलीमर जो होते हैं वो कौन बनाते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट अंतर तो यही होने वाला है। एडिशन पॉलीमर बनने के लिए कंपाउंड में अनसैचुरेशन होना जरूरी है ना। Those monomeric units, those monomeric units which are having unsaturation, which are having unsaturation and they add because of that are known as addition polymers. Condensation polymers के लिए क्या होना जरूरी है, बाय फंक्शनल ग्रुप होना जरूरी है, कम से कम दो डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप एक कंपाउंड के अंदर मौजूद होने चाहिए, ठीक है। तो those monomeric units, those monomeric units which are having which are having bifunctional groups bifunctional groups forms condensation polymer. और कंडेंसेशन के लिए आप ये भी बोल सकते हो कि when two bigger molecules combine to form a single monomeric single polymeric unit by removing small units like methanol, ethanol, water, ammonia are known as condensation polymers. बात समझ में आ गई? वैसे भी लिख सकते हो लेकिन ये तो लिखना ही है। इसके एग्जाम्पल्स लिखेंगे, एडिशन पॉलीमर्स के एग्जाम्पल क्या क्या लिख सकते हो, पीवीसी लिख सकते हो, पॉलीइथीन लिख सकते हो, वही एग्जाम्पल सारे के सारे। देखो आप पॉलीस्टाइरीन लिख सकते हो, टेफ्लॉन लिख सकते हो, ब्यूना एन ब्यूना एस लिख सकते हो, ब्यूना एन लिख सकते हो, ब्यूना एस लिख सकते हो। These all are examples of addition polymers. ठीक है, इसके एग्जाम्पल लिखोगे तो क्या लिखोगे, पॉलिएस्टर और पॉलीअमाइड, टेरिलीन लिख सकते हो। टेरिलीन कैसे बनाया था हमने, कंडेंसेशन से। नायलॉन सिक्स सिक्स कैसे बनाया था हमने, कंडेंसेशन से। पीएचबीवी कैसे बनाया था हमने, कंडेंसेशन से, है ना। और, और नायलॉन टू सिक्स कैसे बनाया था, कंडेंसेशन से, etcetera. These all are condensation polymers, these are addition polymers. ठीक है, what is the difference between elastomers and fibres? Elastomers और फाइबर्स के बीच में भी मैंने आपको अंतर लिखवा रखा है, चाहो तो फिर से लिख सकते हो। इलास्टोमर्स के अंदर कौन कौन से फोर्सेस प्रेजेंट होते हैं और फाइबर्स के अंदर कौन कौन से फोर्सेस प्रेजेंट होते हैं, ऐसे आप अंतर लिख सकते हो। ठीक है, इलास्टोमर्स के अंदर वॉन्डर वॉल फोर्सेस प्रेजेंट होते हैं, van der Waals forces, van der Waals forces present and they have elasticity in them, elasticity in them. ठीक है, ऐसे पॉलीमर्स जिसमें इलास्टिसिटी होती है और जिनमें वॉन्डर वॉल फोर्सेस प्रेजेंट होते हैं वो इलास्टोमर्स की कैटेगरी में आते हैं। जबकि फाइबर्स की कैटेगरी में कौन आते हैं, ऐसे पॉलीमर्स जिनके अंदर हाइड्रोजन बॉन्डिंग या डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन होता है। ठीक है, those having hydrogen bonding और dipole dipole interaction, dipole dipole interaction are fall in fibrous category. ठीक है, इसके एग्जांपल लिख देंगे। इलास्टोमर के जितने भी रबड़ हैं वो सब के सब इलास्टोमर में आ जाएंगे। जैसे ब्यूना एस हो जाएगा आपका, नेचुरल रबर हो जाएगा आपका, बात समझ में आ रही है, नियोप्रीन हो जाएगा आपका। These all are fall in the category of elastomers. ठीक है, एग्जाम्पल फाइबर्स के कौन से होंगे, पॉलिएस्टर्स और पॉलीअमाइड, यानी कि टेरेलिन हो जाएगा आपका। और जितने भी नायलॉन है, नायलॉन सिक्स सिक्स हो गया, नायलॉन टू सिक्स हो गया, etcetera, all are fall in fibre category. ठीक है, एग्जाम्पल एक एक पूछा था अपन ने, बहुत सारे लिख दिए। What is the role of sulphur in the vulcanisation of rubber? Vulcanisation of rubber क्यों किया जाता है, इसके पूरे डिफरेंसेस मैंने आपको लिखवाए थे कि नेचुरल रबर में जो भी खामियां थी उसको सुधारने के लिए वल्कनाइजेशन किया जाता है। तो अगर मैं सॉल्यूशन नंबर वन की बात करूं तो to improve, to improve physical properties of natural rubber, of natural rubber 5% sulphur is added, और उसको वल्कनाइजेशन बोलते हैं, है ना। This, this sulphur introduce cross linkage, cross linkage पैदा कर देता है ये, ठीक है, नेचुरल रबर के अंदर, and also improves, and also improves elasticity and ductility. Elasticity और डक्टिलिटी को भी इंप्रूव कर देता है नेचुरल रबर की, ठीक है। बाकी वो सारी प्रॉपर्टीज तो आपको पता ही है कि वाटर में एब्जॉर्ब हो जाता था नेचुरल रबर, बैक्टीरिया डिकम्पोज कर देता था, हीट करने पर सॉफ्ट हो जाता था, कोल्ड में स्टिफ हो जाता था, तो वो सब इंप्रूवमेंट हो जाएगा 5% सल्फर मिलाने से। फिर नीचे दिया है identify the monomers in the following polymers. अब ऐसे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं, यहाँ पर ये एस्टर लिंकेज दिख रहा है और एस्टर के लिए मैंने आपको हमेशा बताया है कि OH जो है वो तो कार्बोक्सिलिक का जाता है और H अल्कोहल का जाता है। इधर H आएगा, इधर भी फिर से H आएगा और इधर क्या आएगा, OH आएगा। तो आप देख सकते हो कि इस बेंजीन पर दो COH लग गए और वो एक दूसरे के पैरा पोजीशन पे लगे हुए हैं। तो सॉल्यूशन नंबर सेकंड में अगर हम लोग इसके मोनोमेरिक यूनिट की बात करें तो एक मोनोमेरिक यूनिट तो दोनों COH एक दूसरे के पैरा पोजीशन पे लगे हैं, जिसको हम लोग टेरिफ्थैलिक एसिड के नाम से जानते हैं। किसके नाम से? टेरिफ्थैलिक एसिड के नाम से, ठीक है। और साथ में आपका बन रहा है इथिलीन ग्लाइकोल, इथिलीन ग्लाइकोल, और इसका नाम क्या है? टेरिलीन। इसका नाम क्या है? टेरिलीन, ठीक है। Explain the term copolymerization and give two example of copolymerization. तो कोपोलीमराइजेशन को मैं एक्सप्लेन कर चुका हूं कि दो डिफरेंट मोनोमेरिक यूनिट से बने हुए Polymer कोपोलीमर्स कहलाते हैं। एग्जाम्पल में आप लिखना चाहो तो दो एग्जाम्पल क्या, पचासों एग्जाम्पल लिख सकते हैं। ब्यूना एल लिख लो, ब्यूना एस लिख लो, टेरिलीन लिख लो, ठीक है, टेरिलीन लिख लो, आप चाहो तो यहाँ पे नायलॉन सिक्स सिक्स लिख लो, ठीक है, जितने चाहो उतने एग्जाम्पल लिख सकते हो, कोई कमी नहीं है। दो डिफरेंट मोनोमेरिक यूनिट होनी चाहिए और मैंने आपको कोपोलीमर के बारे में थोड़ी देर पहले ही क्वेश्चन करवाया। Write the name of monomers use for getting the following polymers. अब बेकेलाइट जो है, बेकेलाइट कौन कौन से मोनोमर से बना होता है, तो ये पता होना चाहिए कि ये फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड से मिलके बना होता है। तो यहाँ लिख देंगे फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड, एक नंबर हमें मिल चुका है। नियोप्रीन जो है वो किससे मिलके बना होता है? नियोप्रीन इज सिंथेटिक रबर और ये बना होता है क्लोरोप्रीन से मिलके। और क्लोरोप्रीन जो होता है वो क्या होता है? Two chloro ब्यूटा वन थ्री डाइन होता है। Two chloro buta one three diene की स्ट्रक्चर कैसी होती है? यहाँ पर क्लोरीन इस तरह से लगा होता है ना, ठीक है। यहाँ पर वन टू थ्री फोर, तो two chloro buta one three diene इसका नाम हो जाएगा, ठीक है। Write the name of monomers use for getting the following polymers. Pause करके आपको ट्राई करना है, देखो, ठीक है, सिंपल सा है। टेरिलीन अभी अभी मैंने आपको बताया कि इथिलीन ग्लाइकोल और टेरिफ्थैलिक एसिड से मिलके बना होता है, टेरिफ्थैलिक एसिड से मिलके बना होता है। इथिलीन ग्लाइकोल की शक्ल कैसी होती है? यहाँ पर OH, यहाँ पर OH, और टेरिफ्थैलिक की स्ट्रक्चर कैसी होती है? यहाँ पर COH और यहाँ पर COH। ये आपका टेरिफ्थैलिक एसिड है, ये इथिलीन ग्लाइकोल है, दोनों को कंबाइन करोगे बनेगा पॉलीएस्टर, जिसको हम लोग टेरिलीन बोलते हैं। नायलॉन सिक्स सिक्स के जो मोनोमर्स होते हैं, एक होता है हेक्सामेथिलीन डाइअमीन, ये तो याद ही हो गया होगा अब तो, और दूसरा होता है एडिपिक एसिड। दोनों की शक्ल भी मैंने आपको बहुत बार बना के बता दी कि यहाँ पर एन एच टू लिखो, फिर छह बार लगातार कार्बन लिखने हैं तो आप इस तरह से लिख सकते हो। फिर यहाँ पर एडिपिक एसिड बनाना है तो ओम्स गैप्स वाली बात याद रहनी चाहिए, और सी एच टू यहाँ पर चार और यहाँ पर कार्बोक्सिलिक एसिड, ये दोनों आंसर हो जाएंगे। Clear? Write the name of monomers use for getting the following polymers. अब यहाँ पे फिर से दो Polymer दिए हुए हैं, इनके मोनोमर बताने, ऐसे ही क्वेश्चन पूछेगा वो Polymer से, ठीक है। टेफ्लॉन जो है वो किससे बनता है? टेफ्लॉन होता है पॉलीटेट्राफ्लोरोइथीन, तो बनेगा किससे? टेट्राफ्लोरोइथीन से बनेगा। और टेट्राफ्लोरोइथीन की शक्ल कैसी होती है? ऐसी होती है, इसको बोलते हैं टेट्राफ्लोरोइथीन, और इससे बनता है पॉलीटेट्राफ्लोरोइथेन जो टेफ्लॉन होता है। ब्यूना एन के, ब्यूना एन के मोनोमर क्या होंगे? एक होगा वन थ्री ब्यूटाडाइन, ये वन थ्री ब्यूटाडाइन है, और एन आपका क्या रिप्रेजेंट करता है? अक्राइलोनाइट्राइल। और अक्राइलोनाइट्राइल की शक्ल कैसी होती है? सी एच टू सी एच, यहाँ पर सी एन, ये होता है आपका अक्राइलोनाइट्राइल। इन दोनों से मिलके आपका ब्यूना एन बनता है। क्लियर है? Write the names and structure of monomers use for the getting the following polymers. अब ब्यूना एस अभी बताया आपको कि ब्यूना एस जो है वो ब्यूटा वन थ्री डाइन, नाम भी लिखना है, स्ट्रक्चर भी लिखनी है। तो ब्यूटा वन थ्री डाइन आपको करना है पोज, और पोज करके खुद से सॉल्व करना है, ये बात ध्यान रखें, ठीक है। आपकी ईमानदारी आपके हाथ में है, कोई वहां पे चेक करने वाला है नहीं। जितनी ईमानदारी से आप सॉल्व करोगे उतनी ईमानदारी से आपके एग्जाम में नंबर आएंगे। और स्टाइरिन नायलॉन सिक्स सिक्स, अरे अभी बताया तो ये रहा नायलॉन सिक्स सिक्स, तो हेक्सामिथिलीन डायमीन एडिपिक एसिड दोबारा नहीं लिखूंगा, ये नायलॉन सिक्स सिक्स के होंगे, ठीक है।
Draw the molecular structure of the monomers of PVC. PVC is what? Polyvinyl chloride, और इसका जो मोनोमर होगा, अपने को ना मोनोमर बनाना, C H two double bond C S C L, यानी कि होगा मोनोमर इसका विनाइल क्लोराइड। विनाइल क्लोराइड के एन नंबर ऑफ यूनिट को हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर पे पेरोक्साइड की प्रेजेंस में अगर मैं पॉलीमराइज करा देता हूं तो मेरे को मिलता है आपका पॉलीविनाइल क्लोराइड। बात समझ में आती है। टेफ्लॉन, टेफ्लॉन अभी अभी बताया था आपको, टेफ्लॉन का मोनोमर जो होता है वो होता है आपका टेट्राफ्लोरोइथीन, ठीक है, ये टेट्राफ्लोरोइथीन की शक्ल है। Draw the structure of the monomers of the following polymers. तो बेकेलाइट की के लिए एक तो होता है फिनॉल और दूसरा होता है फॉर्मल्डिहाइड। तो फॉर्मल्डिहाइड की शक्ल यहाँ पर हाइड्रोजन हाइड्रोजन, ठीक है। नायलॉन सिक्स सिक्स के लिए कैप्रोलैक्टम आपका मोनोमर होता है, तो मोनोमर की शक्ल बनाने के लिए ये बन जाएगा सेवन मेंबर की रिंग जिसमें नाइट्रोजन भी रिंग का पार्ट है, ठीक है, इसको कैप्रोलैक्टम बोलते हैं, caprolactam. What is a biodegradable polymer? Give an example of a biodegradable aliphatic polyester. बहुत सिंपल सा सवाल पूछा है। बायोडिग्रेडेबल Polymer मैं आपको बता चुका हूं कि जो खुद से खत्म हो जाए या फिर कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसको खत्म कर दे टाइम के साथ, उसको बायोडिग्रेडेबल Polymer बोलते हैं। ऑलरेडी लिखा चुका हूं। एग्जाम्पल पॉलिएस्टर का पूछा है तो हम सीधे एग्जाम्पल की बात करेंगे। एग्जाम्पल इसका बेस्ट होगा P H B V, poly beta hydroxy butyric butyrate को बीटा हाइड्रोक्सी वेलेरेट, लिख लो आप, पॉली बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटायरेट को बीटा हाइड्रोक्सी वेलेरेट, ये पी एच बी वी की फुल फॉर्म है, ठीक है सर, सिंपल है। अब थ्री मार्क्स वाले क्वेश्चन, दो मार्क्स वाले हम लोग देख चुके हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पे थ्री मार्क्स का लिखा हुआ है, write the names and structure of the monomers of the following polymers. अब एक बार खुद से ट्राई करो, ठीक है, बता दिया मैं सब, हाँ भाई कर लिया होगा आप लोगों ने। <coughs> Write the names and structure of the monomers of the following polymer, ठीक है। तो ब्यूना एस तो मैंने आपको बता ही दिया था कि ब्यूना एस जो है वो ब्यूटा वन थ्री डाइन और दूसरा आपका स्टायरीन से मिलके बना होता है, ठीक है। ग्लिप्टल की बात कर लेते हैं। ग्लिप्टल को भी मैंने आपको बता दिया था कि ग्लिप्टल क्या होता है, और आप देख लो ये वाला क्वेश्चन दो हज़ार पंद्रह में ही पूछा हुआ है, ठीक है। तो ग्लिप्टल आपको ऐसा लग रहा हो कि इंपॉर्टेंट नहीं है तो इंपॉर्टेंट है। ग्लिप्टल होता है थैलिक एसिड, ये है आपका phthalic acid when two carboxylic group are at ortho position in benzene ring, ये आपका थैलिक एसिड है साहब। थैलिक एसिड की रिएक्शन इथिलीन ग्लाइकोल के साथ, ये दो मोनोमेरिक यूनिट्स आपस में कंबाइन करके ग्लिप्टल का फॉर्मेशन करती है। पॉलीविनाइल क्लोराइड, पॉलीविनाइल क्लोराइड अभी आपको बताया था कि विनाइल क्लोराइड के कॉम्बिनेशन से मिलके बनता है, ठीक है। तो ये मोनोमेरिक यूनिट्स हो गए, उनके नाम भी हो गए, उनके स्ट्रक्चर भी हो गए, ठीक है। ये इथिलीन ग्लाइकोल होता है, ये स्टायरीन होता है, है ना, ये सब लिखा चुका हूँ बार बार, क्या लिखा हूँ। Write the monomers of the following polymers and classify them as addition और कंडेंसेशन पॉलीमर्स। हमें मोनोमर्स भी बताने हैं और साथ साथ बताना है कि ये जो भी लिखे हुए हैं ये एडिशन से बने हैं या कंडेंसेशन से बने हैं। तो टेफ्लॉन, सबसे पहले टेफ्लॉन की बात करते हैं। टेफ्लॉन का जो मोनोमर है वो मोनोमर क्या होगा? टेट्राफ्लोरोइथीन, जाने कितनी बार तो बता चुका हूँ जब से डिस्कशन कर रहा हूँ तब से। और ये क्योंकि अनसेचुरेटेड है और एडिशन पॉलीमराइजेशन से बनता है इसलिए इसको एडिशन की कैटेगरी में डाल देते हैं। नेक्स्ट है बेकेलाइट। बेकेलाइट के जो मोनोमर्स होते हैं वो भी मैं आपको बता चुका हूँ कि एक फिनॉल होता है और दूसरा फॉर्मल्डिहाइड होता है, ठीक है। और फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड के कंडेंसेशन प्रोसेस के बाद बेकेलाइट का फॉर्मेशन होता है, इसको हम कंडेंसेशन की कैटेगरी में डाल देते हैं। ये कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन से बनता है। नेक्स्ट है नेचुरल रबर। नेचुरल रबर को मैंने आपको बताया था कि नेचुरल रबर का जो मोनोमर होता है वो क्या होता है, आइसोप्रीन होता है, ये है, है ना। इसको आप two methyl buta one three diene भी बोल सकते हो, two methyl buta one three diene भी बोल सकते हो, या फिर आप इसको आइसोप्रीन भी बोल सकते हो। मेरे हिसाब से बात क्लियर होगी, ठीक है। और क्योंकि इसमें भी अनसेचुरेशन है, ये भी एडिशन पॉलीमराइजेशन के थ्रू ही आपका नेचुरल रबर का फॉर्मेशन करता है। सिंपल था। नेक्स्ट है एक्सप्लेन द टर्म कोपॉलीमराइजेशन। यार बता चुका हूं इसको, यार बार बार डिस्कस नहीं करेंगे। Draw the structure of the monomers of the following polymers, है ना। मोनोमर्स के स्ट्रक्चर बताने हैं। पॉलीइथीन की बात करते हैं सबसे पहले तो पॉलीइथीन के जो मोनोमर होता है वो क्या होता है, इथीन होता है साहब। इथीन के पॉलीमराइजेशन से पॉलीइथीन बनता है। PVC polyvinyl chloride, C H two double bond C S C L. आप समझ गए होंगे, देखो रिपीटेटिव क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। अगर तीन नंबर का क्वेश्चन बनाना है तो तीन क्वेश्चन पूछ लिए, दो का बनाना था तो दो पूछ लिए, एक का बनाना था तो एक ही पूछ लिया। टेफ्लॉन अभी बताया था, टेट्राफ्लोरोइथीन, ये टेफ्लॉन होता है साहब, ठीक है sir. Distinguish between addition polymer और कंडेंसेशन Polymer, बता दिया एडिशन और कंडेंसेशन में अंतर क्या है। Classify the following into addition and condensation polymer, हमें सिर्फ इनको बताना है कि एडिशन होंगे या कंडेंसेशन, कोई मोनोमर नहीं बताना। पॉलीथीन जो होगा वो एडिशन पॉलीमराइजेशन से बनता है। पॉलीटेट्राफ्लोरोइथीन जो होता है यानी कि टेफ्लॉन जो होता है वो भी एडिशन पॉलीमराइजेशन से बनता है। पॉलीब्यूटाडाइन क्योंकि इसमें भी पाई बॉन्ड्स मौजूद हैं, ये भी एडिशन पॉलीमराइजेशन से बनेगा। बेकेलाइट की बात करें तो ये कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन से बनेगा। कंडेंसेशन का मतलब जब दो बड़े मॉलिक्यूल आपस में टकराते हैं तो छोटे मॉलिक्यूल जैसे वाटर हो गया, अमोनिया हो गया, मिथेनॉल हो गया, इथेनॉल हो गया, बाहर निकल जाते हैं, उस प्रोसेस को कंडेंसेशन बोलते हैं।
Write the structure and one use of each of the following polymer. बार बार वही क्वेश्चन पूछ रहा है। इसका मोनोमर होगा विनाइल क्लोराइड, इसका यूज इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको बताया था यूजेज इसके किसमें, पॉलीविनाइल क्लोराइड यानी कि पीवीसी के पाइप आते हैं, है ना, पाइप्स में यूज होते हैं, रेनकोट के अंदर इसका इस्तेमाल होता है, ठीक है। ये बता चुका हूं मैं आपको स्टार्टिंग में, मैं जब एक एक मोनोमर पढ़ा रहा था, एक एक Polymer पढ़ा रहा था, तब मैंने आपको इनके यूजेस भी साथ के साथ लिखाए थे। <clears throat> Urea formaldehyde resin, urea formaldehyde resin में एक तो मोनोमेरिक यूनिट होगी यूरिया और दूसरी मोनोमेरिक यूनिट होगी फॉर्मल्डिहाइड, और इनके जो यूजेस होते हैं वो अनब्रेकेबल क्रॉकरी के अंदर यूज होता है, अनब्रेकेबल क्रॉकरी के अंदर ये यूज होता है, मतलब जो प्लेट्स वगैरह आती है, कटोरी वगैरह आती है जो टूटती नहीं है, उनके अंदर ये यूज होता है। बेकेलाइट, बेकेलाइट के जो मोनोमर है वो एक तो फिनॉल होता है और दूसरा फॉर्मल्डिहाइड होता है, और इसके जो यूजेस होते हैं, क्योंकि हार्ड प्लास्टिक होती है, ये बाल्टी बनाने में इस्तेमाल होता है, यानी कि बकेट्स बनाने में इस्तेमाल होता है, स्विचेस बनाने में इस्तेमाल होता है, प्लग्स बनाने में इस्तेमाल होता है, कंघा बनाने में इस्तेमाल होता है, कॉम्स बनाने में इस्तेमाल होता है, फाउंटेन पेन बनाने में इस्तेमाल होता है, है ना, डोर हैंडल्स बनाने में इस्तेमाल होता है। ये सब इसके इस्तेमाल है, ये सब तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है बेकेलाइट, ठीक है। Write the monomers which are used for the synthesis of the following polymers. हमें इनके मोनोमर्स बताने। टेरिलीन बता चुका हूं ऑलरेडी कि ये किससे मिलके बना होता है, टेरिफ्थैलिक एसिड, यानी कि एक दूसरे के पैरा पोजिशन पे बेंजीन रिंग में कार्बोक्सिलिक एसिड, जिसको टेरिफ्थैलिक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? टेरिफ्थैलिक एसिड बोलते हैं, टेरिफ्थैलिक एसिड। और साथ में इथिलीन ग्लाइकॉल, इथिलीन ग्लाइकॉल की शक्ल कुछ ऐसी होती है। इन दोनों के कॉम्बिनेशन से जो पॉलीएस्टर तैयार होता है वो टेरिलीन कहलाता है, जो कि वियर एंड वॉश फैब्रिक में काम में आता है ना, मतलब धो और पहनो, धो और पहनो, मतलब प्रेस करने की जरूरत नहीं है, इस्त्री करने की जरूरत नहीं है। पॉलीथीन, पॉलीथीन का मोनोमर जो होता है वो इथीन होता है, ठीक है, और इसका यूज आपको पता है प्लास्टिक बैग्स में यूज होता है, स्क्वीज बॉटल में यूज होता है, वो सारे यूजेस हमें पता ही है। बेकेलाइट जो है वो फिनॉल प्लस फॉर्मल्डिहाइड से मिलके बना होता है और इसके यूजेस अभी मैंने आपको बता ही दिए। Indicate the type of polymerization for each which forms the polymer. हमें ये भी बताना है कि ये एडिशन से बना है या कंडेंसेशन से बना है। तो ये वाला तो आपका कंडेंसेशन से बना है, ये वाला भी, ये वाला आपका एडिशन से बना है, और फिनॉल प्लस फॉर्मल्डिहाइड यानी कि बेकेलाइट भी आपका कंडेंसेशन से बना है, ठीक है, सिंपल है।
Write the chemical equations to form the following polymers, ठीक है। सबसे पहले नायलॉन सिक्स कैसे बनेगा, हमें पूरा केमिकल इक्वेशन लिखना है कि नायलॉन सिक्स कैसे बनता है, यानी कि मोनोमर से इसका पॉलीमराइजेशन कैसे होगा। तो यहाँ पर जो पॉलीमराइजेशन होता है वो कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन होता है। कैप्रोलैक्टम सेल्फ कंडेंसेशन प्रोसेस में जाता है वाटर के प्रेजेंस में। कैप्रोलैक्टम सेल्फ कंडेंसेशन प्रोसेस में जाता है वाटर के प्रेजेंस में। सबसे पहले वाटर इस बॉन्ड को ब्रेक करेगा, यहाँ पर H, यहाँ पर OH। ऐसा करने से यहाँ पर जो एक और मोनोमेरिक यूनिट तैयार होगी वो होगी कैप्रोइक एसिड। CH2 यहाँ पर पांच बार, यहाँ पर एक NH2 आ जाएगा। N नंबर ऑफ यूनिट्स आपस में कंबाइन होके आपको यहाँ पे हीट करके SNAE मैकेनिज्म से वाटर का मॉलिक्यूल वापस बाहर निकाल के आपको मिल जाएगा यहाँ पर CO, यहाँ पर CH2 whole five और यहाँ पर NH होल N। ये बन गया आपका नायलॉन सिक्स। ये क्या है आपका नायलॉन सिक्स है, ठीक है। कैप्रोलैक्टम इसका मोनोमर होता है। सेकंड दिया हुआ है आपको नायलॉन सिक्स सिक्स। नायलॉन सिक्स सिक्स जो है वो दो प्रकार के मोनोमर से बनता है। एक तो होगा हेक्सामिथिलीन डाइअमीन जिसकी शक्ल कुछ ऐसी होगी, और दूसरा होगा आपका एडिपिक एसिड जिसकी शक्ल कुछ ऐसी होगी। ये आपका एडिपिक एसिड है। क्या करना है अपने को, कार्बोक्सिलिक में से OH निकालना है, NH2 में से H निकालना है, तो वही करेंगे बस। यहां से H और यहां से OH, यहां से OH और यहां से H, ठीक है, आपस में इसको पॉलीमराइज कर देंगे। N नंबर ऑफ यूनिट्स इसकी होगी और N ही नंबर ऑफ यूनिट्स इसकी होंगी, ठीक है। जो Polymer बन के आएगा वो कैसा दिखेगा, C H two whole six N H C O C H two whole four C O, यहां से पूरा होल एन कर देंगे हम लोग, ठीक है, हीट करके वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकाल के S N A E mechanism से, ठीक है सर, बन गया नायलॉन सिक्स सिक्स, ठीक है, हेक्सामिथिलीन डाइअमीन और एडिपिक एसिड से। सब बता रखा है आपको, थ्योरी के अंदर सब पढ़ा रखा है मैंने। नेक्स्ट है पॉलीथीन। पॉलीथीन कैसे बनेगा यहीं पे बता देता हूं आपको पॉलीथीन कैसे बनेगा। देखो इथीन का मॉलिक्यूल लोगे, एन नंबर ऑफ इथीन के मॉलिक्यूल्स आपको लेने पड़ेंगे। इथीन के molecule, N number of ethene के मॉलिक्यूल लेने पड़ेंगे। हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर पे, हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर पे पेरोक्साइड कैटलिस्ट की प्रेजेंस में, पेरोक्साइड कैटलिस्ट की प्रेजेंस में फ्री रेडिकल मैकेनिज्म के द्वारा एडिशन करवा के ये बन जाएगा आपका C H two C H two whole N, जिसको पॉलीइथीन कहते हैं, जिसको पॉलीइथीन कहते हैं, ठीक है सर।
नोट कर लो। तो ये पूरा आपका Polymer चैप्टर मेरी तरफ से खत्म हो जाता है, जिसमें मैंने आपको इस साल के जो पैटर्न है उसके हिसाब से भी क्वेश्चंस करा दिए, और जो पार्ट टू होगा, मतलब अभी टर्म वन और टर्म टू दो पार्ट में आपका पेपर होगा। टर्म वन के हिसाब से भी हमने क्वेश्चन करे, टर्म टू के हिसाब से भी हमने क्वेश्चंस करे, ठीक है, और पूरी थ्योरी भी मैंने आपको कवर अप करा दी। थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगली क्लास में नए चैप्टर के साथ।